दोस्तों हमारा एक अलग अलग लेवल का ये बैच रहेगा। ये बैच कौन से you know स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल है या बाकी इसके डिटेल्स क्या है, सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। आपको बस पेशेंस रखना है और जुड़े रहना है मेरे साथ। कम ऑन एवरीवन, फटाफट फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि हम लोग लाइव है क्या। Yes yes yes, I think we are live. मेरा ऑडियो वीडियो क्या अब तक एकदम अच्छे से सुनाई दे रहा है? राकेश यादव, बाकी लोग भी जुड़ जाइए फटाफट फटाफट। एग्जाम ओरिएंटेड फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ये बैच जो रहेगा ये धमाकेदार बैच आपके लिए रहेगा। मई 24 अगर आप टारगेट कर रहे हो तो बस यही वो बैच है जो आपको fm के अंदर आपका स्कोर अलग लेवल पर ले जाएगा। यस मनीष शर्मा, अरे कोई टेंशन मत लीजिए, जो भी आपका कंसर्न है आप हमारी टीम के साथ शेयर कर लीजिएगा, हम लोग कंसिडर कर लेंगे, टेंशन मत लीजिएगा। एक्टिवेशन की नहीं है मृणाल, बिकॉज आप यूट्यूब लाइव रहेगा दो दिन, आज और कल दो दिन यूट्यूब लाइव रहेगा, तब तक आपको एक्टिवेशन की नहीं मिलेगा, आपको एक्टिवेशन की कल मिल जाएगा, ताकि हम लोग जुड़ पाए ऐप के थ्रू। यस चलिए चलिए फटाफट फटाफट कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए क्या हम लोग तैयार है इस एग्जाम ओरिएंटेड बैच के लिए। Brilliant my dear friends, so I CA Prashant Sarda welcome you all to this wonderful wonderful super duper batch. एक पावर पैक बैच रहेगा ये 60 आवर्स का, और ये 60 आवर्स ना आपके गेम चेंजर रहेंगे। fm विद एसएम के लिए आपका ये गेम चेंजर बैच रहेगा, आई प्रॉमिस। और इस बैच के अंदर क्या सर कैसे कैसे किया जाएगा सर, इस बैच में क्या होगा, तो उस पूरे के पूरे डिटेल मैं आपको देने वाला हूं दोस्तों। ये देखिए, ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच का बुक का इंडेक्स है, इसका सॉफ्ट कॉपी भी आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा, आपका कोई टाइम लॉस नहीं होगा, डोंट वरी एट ऑल। तो ये कुल मिलाकर टोटल अप्रोक्सीमेटली 200 पेजेस का बुक है, जिसके अंदर अबंडेंट क्वेश्चन क्वेश्चन है जो हम लोग सॉल्व करने वाले साथ में मिलकर, और आप भी ऑब्वियसली सॉल्व करोगे। इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है हम साथ में मिलकर यहीं पर क्लास में खत्म कर देंगे, आप ही सॉल्व करोगे। तो इसका मतलब सेपरेट अलग से इसको टाइम देने की जरूरत नहीं है होमवर्क्स के अलावा। यस, fm के होमवर्क्स के अलावा आपको ऑब्वियसली किसी और चीज को टाइम देने की जरूरत नहीं रहेगी।
Hope only six days classes will be held. क्या बात है, शिवम पटेल पहले ही बोल रहा है भाई क्लियर कर दो सर, संडे को आप लेक्चर लेते हो तो यहाँ पर आप संडे को लेक्चर नहीं लोगे। ठीक है भाई, नहीं लेंगे, don't worry at all, Sunday को कोई क्लास नहीं होगा। मनीष बोल रहा है सर ऐसे एफ एस एम पढ़ाओगे सर? एस एम मैं नहीं पढ़ाता हूँ भाई, एस एम तोड़ सर पढ़ाते हैं। तो एस एम का भी एग्जाम ओरिएंटेड बैच जो अमित सर का है वो आने वाला है इसके बाद। यस, मैं नहीं पढ़ाता हूँ एस एम, ठीक है। संडे कंप्लीटली एक ऑफ डे लिया जाएगा हम सब के लिए, ठीक है। इवन आई वांट ब्रेक। चलो तो guys let me tell you all the details without wasting time and हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये है आपका first day of exam oriented batch for FM. FM का एग्जाम ओरिएंटेड बैच का ये फर्स्ट डे है माय डियर फ्रेंड्स, और इस दिन हम लोग ऑब्वियसली पूरा का पूरा डिटेल डिस्कशन कर लेंगे आपके बैच के बारे में। तो सबसे पहले ड्यूरेशन की बात कर लेते हैं गाइस। इस बैच का ड्यूरेशन जो है वो 60 आवर्स अप्रॉक्स है। अप्रॉक्स है, इसका मतलब थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, वेरी हो सकता है, ठीक है। एंड दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इस बैच के लिए आपका सिलेबस कवरेज कैसा रहेगा सर? क्या आप पूरा सिलेबस पढ़ाओगे? क्या आप इसमें से कुछ चुनिंदा पार्ट पढ़ाओगे? तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच है, इसमें all topics will be covered, all topics except जो आपका प्योरली प्योरली थ्योरेटिकल टॉपिक है वो है types of financing. Types of financing ये जो टॉपिक है इसके इंपॉर्टेंट थ्योरी डिस्कशन होंगे, इसके इंपॉर्टेंट थ्योरी डिस्कशन होंगे। ये टॉपिक सिर्फ मैं आपको लाइन बाय लाइन रीड करके नहीं पढ़ा सकता हूं। यहाँ के सभी क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे, each and every question solve करेंगे, बट यहाँ का थ्योरेटिकल पार्ट जो है लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ाऊंगा, मैं आपको इसका पूरा आइडिया देकर आगे बढ़ूंगा। तो types of financing chapter number six है हमारे इंडेक्स में, except for I can say types of financing. अब तीसरी इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं दोस्तों इन सब के बारे में। तीसरी इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं कि सर ये बैच एप्लीकेबल किसके लिए रहेगी? तो ये बैच एप्लीकेबल रहेगा दोस्तों मई 24 ऑब्लिक नवंबर 24 जो टारगेट कर रहे हैं उनके लिए। ये बैच एप्लीकेबल रहेगा मई 24 एंड नवंबर 24 टारगेट करने के लिए। सर अगर हमने नवंबर 23 प्रिपेयर किया है तो सर क्या हमें ये बैच करना जरूरी है? 110% यस, क्योंकि दोस्तों आपके सिलेबस में एक टॉपिक जो है वो डिलीट हुआ है और उसके साथ साथ कुछ जगह कुछ जगह कुछ चीजों को ऐड किया है उन्होंने।
उनके ट्रीटमेंट्स को चेंज किया उन्होंने, तो ऑब्वियसली वो सब बातें डिटेल में डिस्कस हो, डिस्कस होगी इधर। And at the same time जब नवंबर 23 में आपने पढ़ा था तब उस वक्त तो एमसीक्यू था ही नहीं, तो पढ़ाने का पैटर्न भी अलग रहेगा। अब जब मैं पढ़ाऊंगा आपको तो एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊंगा कि इसको एमसीक्यू में सॉल्व कैसे करेंगे, इसको फटाक से कैलसी पे कैसे सॉल्व करेंगे, ये कैसे होगा एमसीक्यू के अंदर। यस, तो एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बैच अच्छे से पढ़े जाएगा, nothing to worry at all. And उस वजह से आपका जो स्कोर है fm का 15 मार्क एमसीक्यू का, उस पर स्पेशल एम्फेसिस दिया जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात सर, ये बैच का लैंग्वेज क्या रहेगा सर, पढ़ाने का language, what will be the language you will be using in the class. So friends, my language will be English plus Hindi, which we call it as English. So I will be using the combination of both the languages because students will be comfortable at the at their own convenience, you know, they will be comfortable with either of the language. So I will be explaining, you know, in Hindi as well as English. Nothing to worry at all. Yes. Fifth important point, sir, timing क्या रहेगा, बैच का टाइम क्या रहेगा? Every day timing will be guys 11:15 approx, approx बोल रहा हूँ because I have my lecture till 11, 11:05, so 5-10 minutes इधर उधर हो सकता है, but yes 11:15 approximately till approximately 2 PM, till approximately 2 PM. Yes 2 PM sir, because यहाँ पर बैच का जो ड्यूरेशन है मैं वो कम दिनों में आपको अच्छे से कवर करा दूंगा, तो आपका 60 आवर्स का ड्यूरेशन जो है वो फिट होगा बराबर से। सो अप्रॉक्स है ये, इधर 15-20 मिनट्स इधर उधर हो सकता है, 15-20 मिनट्स इधर उधर हो सकता है, nothing to worry at all. So every day this will be the timing for our batch. Yes, तो भयानक तरीके से हम लोग एंटायर सिलेबस का कवरेज करेंगे, अनदर लेवल का कॉन्फिडेंस आने का जिम्मेदारी पूरा मेरा, बैच के अंदर पूरा का पूरा कंसेप्चुअल क्लैरिटी देने का काम मेरा। यहां पर बैच का अप्रोच क्या रहेगा आपका, what will be my approach and your approach towards the batch will be from scratch. Yes, at most conceptual clarity के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे। And at the same time I will not expect कि आपको सब कुछ आता है। I will be explaining you right from bottom level, and believe me friends, when I say bottom level it will be like अगर आपको मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी नहीं आ रहे ना तो मैं अज्यूम नहीं करूंगा कि आपको आते हैं, मैं वो भी आपके साथ करूंगा एटलीस्ट एक बार, ताकि आपको बाद में समझ जाए कि इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं। सो, मेरे मैथ्स के दुश्मन हो, डरने की जरूरत नहीं है। जो लोग यहां पर मैथ्स के दुश्मन कैटेगरी के हैं, you have nothing to worry at all. You have to understand one thing, that is this batch will be a game changer for you, and that is my promise.
ये 60 आवर्स आप मेरे साथ इन्वेस्ट कर दो, आपका मई 24 हो या नवंबर 24 हो, एक झटके में बहुत अच्छे मार्क्स से हम लोग पास हो जाएंगे। That is assurance, that is my assurance. But उसके लिए आपको देना होगा आपका 150%। आपको जो होमवर्क मैं बोलूं आपको करना है, मतलब करना है। यस, एब्सोल्युटली करना पड़ेगा, ठीक है, nothing to worry at all. और बहुत जबरदस्त तरीके से ना हम लोग होमवर्क्स के साथ, एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के साथ, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एग्जाम के डे के एंगल से भी मैं आपको टिप्स दूंगा कि आपको एग्जाम तक क्या करना है, वो सब प्रिपरेशन मैं आपका करा दूंगा। आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों, मैं हूं आपके साथ, एंड तक रहूंगा आपके साथ। सर एमसीक्यू के लिए क्या करें सर? मैंने ऑलरेडी 400 एमसीक्यू का एक क्वेश्चन बैंक बनाया है, क्या वो परचेज करना पड़ेगा सर? बिल्कुल नहीं, ये आपके एग्जाम ओरिएंटेड के साथ ही दिया जाएगा आपको। यस, तो let me now tell you कि एग्जाम ओरिएंटेड के साथ आपको कोर्स मटेरियल के तौर पे क्या मिलेगा। एग्जाम ओरिएंटेड के साथ आपको कोर्स मटेरियल के तौर पे, मतलब बुक्स के तौर पे क्या मिलेंगे। इस बैच के जो बुक्स है, ऑब्लिक मटेरियल है, वो क्या रहेंगे दोस्तों देख लीजिए। सबसे पहली बुक आपको मिलेगी एग्जाम ओरिएंटेड बैच का text book. Exam oriented batch का आपको टेक्स्ट बुक मिल जाएगा। दूसरी चीज आपको मिल जाएगी fm की क्वेश्चनियर बुक, ताजा ताजा रेडी हुआ है fm का questionnaire book with MCQ bank. Yes my dear friends, 400 approximately MCQs यहां पर इस क्वेश्चनियर बुक में डाल दिए हैं ऑलरेडी। नए क्वेश्चंस ऑलरेडी ऐड किए मैंने, पुराने क्वेश्चनियर बुक में बहुत सा एडिशन हुआ है, टेक्स्ट बुक के अंदर भी नए क्वेश्चंस ऐड कर दिए हैं। क्या ये सब कुछ सर बैच में हो जाएगा? यस, हम लोग क्या करने वाले, टेक्स्ट बुक पूरा डिस्कस करके सॉल्व करने वाले, क्वेश्चनियर बुक आपको दिया जाएगा, आप प्रैक्टिस कर लो, उसके सभी लेक्चर्स भी यूट्यूब पर अवेलेबल रहेंगे आपके डाउट सॉल्विंग के लिए। तो ये जो पार्ट है क्वेश्चनियर बुक का, इसका एक्सप्लेनेशन पूरा यूट्यूब पर आ जाएगा और ये जो टेक्स्ट बुक है ये पूरा का पूरा क्लास के अंदर सॉल्व किया जाएगा आपके साथ। एंड साथ साथ में आपको मिल जाएगा fm विथ एसएम का chart book for your revision. For your revision, what we are going to do is we are going to have a wonderful, wonderful colored chart book for you, and that chart book will include FM with SM. भले ही आप fm enroll कर रहे हो, आप एसएम एनरोल नहीं कर रहे हो, बट आपको चार्ट बुक दोनों का एक साथ मिल जाएगा, बिकॉज fm देने वाला एसएम देने ही वाला है, तो ऑब्वियसली उसको हमारी तरफ से कॉम्प्लीमेंट्री। तो जो भी अमित सर से नहीं पढ़ पाए बट उनके रिवीजन टेक्निक्स यूज करना चाहते हैं, आपको fm के साथ एसएम का चार्ट बुक मिलने वाला है। एक ही कंबाइंड बुक बनाया हम लोगों ने, fm विथ एसएम का चार्ट बुक, बहुत ही स्मार्ट तरीके से, जिसके अंदर अप्रोक्सीमेटली 30 पेजेस fm है और 10 पेजेस में एसएम कवर कर दिया है, तो टोटल सिर्फ 40 पेजेस का बुक रहेगा वो। अमेजिंग गेम चेंजर बुक ये आपको मिल जाएगा डेफिनेटली। सर <clears throat> मैंने आपको ओल्ड ईओबी लिया था, यूज कंटिन्यू कर सकते हैं क्या sir? Please reply. We music old EOB में कुछ चीजें ऐसी थी जो ओल्ड वाली थी, ये न्यू वाली जो है इसके अंदर आपके, मैंने आपको जस्ट अभी आपके आने के पहले ही मैंने समझाया कि ये जो बैच है इस बैच में हम लोगों ने न्यू क्वेश्चंस इंकॉर्पोरेट किए। एक पूरा इंस्टीट्यूट ने चैप्टर डिलीट कर दिया, वो तो खैर आपको पढ़ना ही नहीं है, risk analysis in capital budgeting, but institute ने एमसीक्यू पैटर्न लाया है बेटा, तो मेरा पढ़ाने का तरीका जो रहेगा वो एमसीक्यू को भी कवरेज देगा, जिसके लिए 15 मार्क है, जिसके लिए 15 मार्क्स है। यस, तो मुझे लगता है कि आपने ये बैच करना चाहिए, और अगर आप ईओबी उससे कंफर्टेबल हो तो भी आप उससे कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर कोई डाउट आता है तो मैं हूं आपके साथ, nothing to worry at all, ठीक है। आप सभी को मेरे साथ कनेक्टेड रहने के लिए, कनेक्ट रहने के लिए, डाउट सॉल्विंग के लिए क्या करना है? सो गाइस, डाउट सॉल्विंग जो है बैच के ड्यूरेशन में आप ऑनलाइन बैच के साथ पूछ सकते हो। तो सबसे पहला आपका मोड रहेगा ऑनलाइन, प्लस आप मुझे Telegram पर भी डाउट भेज सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्लस आप मुझे व्हाट्सएप पर भी डाउट भेज सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपकी जो चार्ट बुक मिलेगी आपको, उसके नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर लिखा रहेगा, बट एक ही काम करना, बस नॉर्मल वर्किंग आवर में भेज देना, ठीक है। That will be a blessing. Normal working hour में भेज देना, that will be a blessing for us. And guys, doubt solving के लिए कंप्लीट सपोर्ट मिलता है। कंप्लीट का मतलब 24/7 नहीं होता दोस्तों, संडे नहीं मिलेगा सपोर्ट, यस नहीं मिलेगा सर, क्योंकि संडे सबके लिए ऑफ चाहिए। एंड दूसरी बात, वर्किंग आवर्स में मिलेगा, 24 आवर्स नहीं मिलेगा, वर्किंग आवर्स में मिलेगा। अब जब भी रहेगा, आप एक बार डाउट भेज दोगे ना, उसके बाद आपको वेट थोड़ा ना करना स्क्रीन की तरफ देखते हुए कि प्रशांत सर रिप्लाई देंगे तभी मेरा आगे बढ़ना होगा, अदरवाइज मैं पढ़ाई नहीं करूंगा। ऐसा नहीं है, आप स्विच कर लीजिए, आप मार्क कर लीजिए डाउट, मुझे भेज दीजिए और आप आपकी पढ़ाई कंटिन्यू कीजिए। तो दोस्तों, आपका पूरा का पूरा डाउट सॉल्विंग का सिस्टम है हमारे पास, जिसके अंदर 1 से 2 डेज के अंदर मैक्सिमम आपके डाउट पूरे सॉल्व हो जाते हैं एकदम बेहतरीन तरीके से। तो आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, you are in the safest hand. Guys, from past 17 years I am teaching this subject of financial management. I guarantee you, you will, you will have a favorite and awesome time with me. And सबसे मेन आपका conceptual clarity at its peak रहेगा, आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। पूरा का पूरा आश्वासन देता हूं मैं आपको कि आपका अमेजिंग टाइम रहने वाला है। यस गाइस, तो ये पूरा का पूरा बैच के डिटेल्स हो गए आपके। तो हम लोग शुरुआत करते हैं इस बैच के बारे में। आप लोग और कोई क्वेरी रहेगा तो आप पर्सनली पूछ सकते हो मुझे, ठीक है। तो कोई आपको इसके आगे और कोई क्वेरी रहेगा तो आप मुझे भेज सकते हो, समझे। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग फाइनेंशियल मैनेजमेंट की जर्नी आज से। जब मैं आपको बोलता हूं फाइनेंशियल मैनेजमेंट fm, एक फाइनेंस मैनेजर, तो आपके दिमाग में क्या आता है दोस्तों? एक फाइनेंस मैनेजर का रोल क्या दिमाग में आता है आपको? क्या लगता है आपको एक फाइनेंस मैनेजर क्या करता होगा? यस माय डियर फ्रेंड्स, एक फाइनेंस मैनेजर क्या करता होगा मुझे बताएंगे?
बोलिए फटाफट फटाफट कमेंट सेक्शन में बताइए मुझे, एक फाइनेंस मैनेजर क्या करता होगा? जब हम बोलते हैं फाइनेंस मैनेजर है, वो कंपनी का फाइनेंस मैनेजर है, तो वो क्या करता होगा दोस्तों? तो बहुत सिंपल सी बात है दोस्तों, सबसे पहले just imagine yourself to be a finance manager of a company जो क्या कर रहा है, जो न्यूली इनकॉर्पोरेटेड है और आपको अपॉइंट किया है एज अ फाइनेंस मैनेजर, तो वो क्या करवाना चाहता है आपसे? वो आपसे करवाना चाहता है उसका ओवरऑल फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो उसके अंदर सबसे मेन रोल आता है, सबसे पहला रोल आता है दोस्तों कि आप पैसा बिजनेस में ला लो, that is procurement of funds. पैसा बिजनेस में ला लो, which is called as procurement of funds. Procurement of funds का टेक्निकल नाम हमारे सिलेबस में होता है financing function. Procurement of funds को हम लोग टेक्निकली बुलाते हैं फाइनेंसिंग फंक्शन। क्या बुलाते हैं सर? फाइनेंसिंग फंक्शन बुलाते हैं बेटा। तो फाइनेंसिंग फंक्शन मतलब बिजनेस में पैसा लाना, ये चीज सबसे मेन होती है। और बिजनेस में एक बार पैसा लाना डिसाइड हो गया तो आपको डिसाइड करना होता है कि कहां कहां से आपका पैसा आ सकता है बिजनेस में, which are the different sources जहां से आपके बिजनेस में पैसा आ सकता है। तो सबसे पहले आपको देखना होता है टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग, कि भाई बिजनेस में पैसा कहां कहां से आ सकता है, कहां कहां से आ सकता है। उसके लिए आपको ऑब्वियसली क्या करना होता है, टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग देखना होता है। यस, तो यहां पर आंसर्स भी आ रहे हैं, फटाफट फटाफट आंसर दे रहे। मनीष शर्मा, आपकी जो भी फीस रिलेटेड क्वेरी आप यहां पर मत पूछिए, आप डायरेक्टली कनेक्ट हो जाइए अभी पढ़ाई में, ठीक है। और फीस रिलेटेड चिंता मत कीजिए, अगर हमारे ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट रहेंगे, आप ओल्ड स्टूडेंट रहेंगे तो आपको कंसिडर किया जाएगा हमारे पूरे ऑर्डर डिटेल चेक करके, nothing to worry at all, ठीक है। जो भी रहेगा वो आपको टीम बता देगा, आप भी आप जुड़ जाइए पढ़ाई में। भाई फीस नहीं बचाना है हमको, पैसा कमाना सोचना है, पैसा बचाना नहीं सोचना है, पैसा कमाना है। तो यहां ध्यान दो, ठीक है। आरसीसी को कंसीडर करके फंड्स को यूटिलाइज करेंगे sir, very good. B music, what is RCC, can you please throw a light on this? Yes please tell me, RCC का मतलब आपको क्या लगता है? मृणाल बोल रहे हैं कंपनी को पैसा कहां से लाना चाहिए और कैसे यूज करना चाहिए, उसकी प्लानिंग कहां से लाना चाहिए और कैसे रेज करना, ओके रेज करना, उसकी प्लानिंग, वेरी गुड मृणाल। आंचल बोल रहे हैं sir how many lectures would you be uploading on YouTube? 2 to 3 lectures will be on YouTube. 2 to 3 lectures will be on YouTube because this is exam oriented batch. 2 to 3 lectures means हम दो, दो तीन चैप्टर अपलोड, दो चैप्टर तो अपलोड हो जाएंगे। तो please focus here. And risk cost control, very good. RCC का लॉन्ग फॉर्म आप बोल रहे हो risk cost and control, wonderful. So guys everyone focus here, let us go with the flow. तो हम लोगों ने सबसे पहले प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड्स करना है। प्रोक्योरमेंट ऑफ फंड्स के अंदर हम लोग देखते हैं क्या हमारे पास अवेलेबल चॉइसेस है, उन चॉइसेस को हम बुलाते हैं टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग।
जैसे कि कंपनी में जो पैसा आ सकता है दोस्तों वो अलग-अलग सोर्सेज से आता है। कौन से सोर्सेज है वहां? इक्विटी शेयर कैपिटल। और कहां से पैसा आ सकता है? प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। और बताइए पैसा कहां से आ सकता है? सर डिबेंचर से आ सकता है सर। और बताइए कहां से आ सकता है? टर्म लोन से आ सकता है सर। तो गाइज ये सभी क्या बन गए आपके, ये बन गए आपके टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग एक्सेट्रा डाल देते भाई, अभी बस हो गया, ठीक है। सो टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग के अंदर हमारे पास ये सब चॉइसेस है, यहां से पैसा बिजनेस में आया जा सकता है, लाया जा सकता है, फंड रेजिंग यहां से हो सकता है। बट अब ये फंड रेजिंग करने के लिए मुझे मेनली देखना होगा जो वी म्यूजिक बोल रहे हैं, risk, cost and control. Risk का मतलब होता है दोस्तों, आप जो पैसा ला रहे हो उस पैसों को periodically fixed rate of return देना होता है, उस चीज का रिस्क। आप जो पैसा यूज कर रहे हो ना, ला रहे हो ना बिजनेस में, तो उसको पीरियोडिकली अगर आप फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न दे रहे हो, ये आप कमिटमेंट दे रहे हो, तो ऑब्वियसली वो रिस्क है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, कॉस्ट। अच्छा, रिस्क के अंदर एक और रिस्क है, पैसा तो ला लिया, आप वापस तो देना पड़ेगा ना, लौटाना तो पड़ेगा, रीपेमेंट ऑफ प्रिंसिपल अमाउंट, वो भी तो एक रिस्क है। तो रिस्क दो तरीके की होती है दोस्तों। सबसे पहला रिस्क होता है आपका पीरियोडिकली फिक्स रिटर्न देने का रिस्क, और दूसरा होता है आपका रीपेमेंट का रिस्क। तो ये दो रिस्क के रोल होते हैं। रिस्क के हद तक आपको एज अ फाइनेंस मैनेजर ये ध्यान देना होता है कि रिस्क कभी भी बैलेंस चाहिए, रिस्क कम नहीं चाहिए, ज्यादा नहीं चाहिए, बैलेंस चाहिए according to size of our company. क्योंकि obviously to earn more return you have to take risk, but take balanced risk, take calculated risk. Great, risk के बारे में तो समझ गया sir. What about cost sir? Cost के हद तक क्या लगता है? तो गाइस ये सब डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेस है, ये डिफरेंट सोर्सेस के अलग-अलग कॉस्ट होते हैं दोस्तों, और वो कॉस्ट को कंसिडर करना होता है। सर कॉस्ट मतलब क्या? जो आप पीरियोडिकली उस पैसों को यूज कर रहे हो उसका कॉस्ट, जो आप उन पैसों को यूज कर रहे हो ना उसका कॉस्ट, उसे बोलते हैं कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो आपको टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग के बाद कॉस्ट ऑफ कैपिटल पर ध्यान देना होता है, और एज अ फाइनेंस मैनेजर हर कोई यही ट्राई करेगा कि कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो भाई लीस्ट कॉस्ट होना चाहिए, कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो भाई लीस्ट कॉस्ट होना चाहिए, कम से कम कॉस्ट होना चाहिए। That is called as cost of capital. Cost of capital should always be dash preferred, low preferred. Finance manager बन के सोचो, आपकी कंपनी है, बिजनेस में पैसा आ रहा है, तो हम लोग यही ट्राई करेंगे दोस्तों कि वो पैसों का कॉस्ट कम से कम हो, वो पैसों का कॉस्ट कम से कम हो। तो yes, cost of capital should always be less preferred, lowest preferred. और कॉस्ट के हद तक तो जान लिया, लोएस्ट है, रिस्क के हद तक तो जान लिया, बैलेंस्ड है। What is control sir? RCC में आप सी बोल रहे हो, एक और वो है कंट्रोल। कंट्रोल का मतलब क्या होता है sir? Control means management of company.
Voting powers, yes, that is called as control. Risk, cost, control. तो यहां पर कंट्रोल जो है ये होता है मैनेजमेंट या वोटिंग पावर्स। आप सबको पता है दोस्तों कि इन पार्टीज में से, इन पार्टीज में से किन के पास वोटिंग पावर है। फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि इन पार्टीज में से कौन से पार्टीज ऐसी है जिनके पास आपकी कंपनी का वोटिंग पावर है। एजीएम में आके बैठेंगे और बोलेंगे चलो हमसे पूछो और हम वोट करने वाले हैं। ऐसे कौन लोग हैं इनमें से, बताइए फटाफट फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में। तो रिस्क, कॉस्ट, कंट्रोल, ये चीजों का ध्यान दिया जाता है। बताइए फटाफट कमेंट सेक्शन में कि भाई किन किसके पास होता है कंपनी का control, management, voting power. Very good, किन के पास होता है? इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास होता है। यस, इक्विटी शेयर होल्डर्स के पास होता है मेरा वोटिंग पावर। तो इसका मतलब कभी भी फंड रेजिंग के वक्त मैंने इंश्योर करना चाहिए कि मेरा कंट्रोल डाइल्यूजन बैलेंस्ड हो, कंट्रोल डाइल्यूजन बैलेंस्ड हो। Very first day I am using technical words with you because guys आपको ये शब्द यूज करे बगैर समझेगा नहीं, इसीलिए मैं ये सब टेक्निकल शब्द भी यूज करने वाला हूं और इतनी बार यूज करूंगा, इतनी बार समझाऊंगा कि आप भी एग्जाम में यूज कर कर आओगे। यस, तो यहां पर मैं बोल रहा हूं कंट्रोल, कंट्रोल मींस मैनेजमेंट और वोटिंग पावर्स, और मैं ये बोल रहा हूं कि फंड रेजिंग के वक्त फाइनेंस मैनेजर ने केयरफुल रहकर क्या करना चाहिए, डाइल्यूजन ऑफ कंट्रोल बैलेंस्ड होना चाहिए, ये देखना चाहिए। Sir what is the meaning of dilution of control? Voting power जो स्प्रेड हो जाती है ना बेटा, उसको बोलते हैं डाइल्यूजन ऑफ कंट्रोल। जो वोटिंग पावर स्प्रेड हो जाते हैं उसे बोलते हैं dilution of control, and dilution of control should always be balanced according to size of company. बिल्कुल सही है sir, balanced according to size of company होना चाहिए डाइल्यूजन ऑफ कंट्रोल। तो डाइल्यूजन ऑफ कंट्रोल जो है इक्विटी शेयर इश्यू करने से होता है, प्रेफरेंस शेयर से नहीं होता है। प्रेफरेंस शेयर वालों को वोटिंग पावर नहीं दी जाती है, डिबेंचर होल्डर्स को भी वोटिंग पावर नहीं दी जाती है, बैंक से अगर टर्म लोन लेंगे तो उनको भी वोटिंग पावर नहीं दी जाती है। इसका मतलब भाई कंट्रोल डाइल्यूजन तो एक ही केस में होगा, वो है फ्रेश इश्यू ऑफ शेयर्स। तो उस वक्त बस प्रमोटर्स ने यह ख्याल रखना है कि अल्टीमेटली हम प्रमोटर्स हैं, हम हमारी कंपनी है और इन कंपनी के फैसले भी हमारे हाथ में होने चाहिए। तो आज जब आप बोलते हो रिलायंस अंबानी का कंपनी है, टाटा टाटा जो है ये र, मतलब Ratan Tata and all Tata group का कंपनी है, आदित्य बिरला ग्रुप का कंपनी है, यू नो, तो इसका मतलब इनके पास पूरे शेयर्स नहीं है, इनके पास उस कंपनी का अल्टीमेट कंट्रोल है, वोटिंग पावर्स है, जो इन्होंने डाइल्यूट नहीं होने दिया, बैलेंस्ड वे में रखा उसे। Yes, that is called as dilution of control. तो RCC risk cost and control देखकर होता है। इसमें मैंने सिर्फ एक ही लिखा है चीज, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। अब उसके बाद आरसीसी में हम लोगों ने रिस्क को रखा बैलेंस, कॉस्ट ऑफ कैपिटल को, को रखा मिनिमम, कंट्रोल को रखा बैलेंस्ड, कंट्रोल डाइल्यूजन को रखा बैलेंस्ड। तो कंट्रोल भी बैलेंस्ड है और आपका जो रिस्क है वो भी बैलेंस्ड है और कॉस्ट जो है वो सबसे कम है, मिनिमम है। यस, तो उससे हमने डिसाइड कर लिया हमारी कंपनी का कैपिटल स्ट्रक्चर। यस, हमने डिसाइड कर लिया है हमारी कंपनी का capital structure. Very good. Different voting right से भी कंट्रोल होगी ना sir? Yes, different voting right से भी कंट्रोल होगी ना sir. I didn't got your logic Mrinal, मुझे समझा नहीं। डिफरेंट वोटिंग राइट से भी कंट्रोल होगी ना मतलब क्या? यस, मेजोरिटी स्टेक रखना चाहिए हमने, बिकॉज हमारे पास अल्टीमेट वोटिंग पावर होनी चाहिए। बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप भी music. Now capital structure decide करना है मींस व्हाट? कैपिटल स्ट्रक्चर का मीनिंग समझ लो पहले। कैपिटल स्ट्रक्चर का मीनिंग होता है mix oblique combination of long term funds. Mix oblique combination of long term funds. आपके बिजनेस में जो लॉन्ग टर्म फंड्स है उसका मिक्स, उसका कॉम्बिनेशन, मतलब उसका रेशियो, उसका प्रपोर्शन, उसको हम बोलते हैं कैपिटल स्ट्रक्चर। आपकी कंपनी का कैपिटल स्ट्रक्चर जो है लॉन्ग टर्म फंड्स का, वो सोच समझ के डिसाइड करना चाहिए। रिस्क कॉस्ट कंट्रोल आरसीसी को देखकर डिसाइड करना चाहिए, जिसमें से रिस्क होना चाहिए बैलेंस्ड, कंट्रोल होना चाहिए बैलेंस्ड, कॉस्ट होना चाहिए लीस्ट कॉस्ट। तो अगर ऐसा होता है तो ऐसे कैपिटल स्ट्रक्चर को एडवांटेज गिविंग कैपिटल स्ट्रक्चर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक बार बोलिए मेरे साथ, क्या बोलते हैं? एडवांटेज गिविंग कैपिटल स्ट्रक्चर, और उसी को बोलते हैं लेवरेज। लेवरेज का मीनिंग क्या हुआ सर? लेवरेज का मीनिंग क्या हुआ sir? Advantage. My dear friends, leverage का मीनिंग होता है एडवांटेज। फाइनेंस का एक बहुत ही कॉमन शब्द है ये लेवरेज। लेवरेज का मीनिंग होता है दोस्तों एडवांटेज। यस, तो आपका कैपिटल स्ट्रक्चर एडवांटेजेस कब कहलाया जाएगा? जब आपका risk balanced, control balanced, cost कम से कम। Risk balance, control balance, cost सबसे कम, उसको बोलते हैं capital structure is giving us leverage means advantage. बिल्कुल सही है सर, ये तो एकदम जबरदस्त समझ गया सर। पैसा बिजनेस में लाना है, अलग अलग सोर्सेस अवेलेबल है, हर एक का कॉस्ट देखा जाएगा, रिस्क एंड कंट्रोल भी देखा जाएगा सर। कॉस्ट होना चाहिए मिनिमम सर, रिस्क कंट्रोल होना चाहिए बैलेंस्ड। तो बस उससे हमने डिसाइड कर लिया कैपिटल स्ट्रक्चर। कैपिटल स्ट्रक्चर का मीनिंग होता है मिक्स और combination of long term funds. इसका मतलब शॉर्ट टर्म फंड्स नहीं देखे जाते, सिर्फ लॉन्ग टर्म देखे जाते कैपिटल स्ट्रक्चर के हद तक। और फिर हम हमारी कंपनी में ऐसा कैपिटल स्ट्रक्चर सिलेक्ट करते हैं जिसमें RCC risk cost and control के साथ डिसाइड होने वाला कैपिटल स्ट्रक्चर था वो, जिसके अंदर ऑब्वियसली रिस्क को रखा बैलेंस्ड, कंट्रोल को रखा बैलेंस्ड और कॉस्ट ऑफ कैपिटल रखा सबसे कम। तो ये देगा आपको एडवांटेज। इस एडवांटेज को हमने बुलाया सर लेवरेज। इस एडवांटेज को हमने बुलाया लेवरेज। वेरी गुड। तो प्रोक्योरमेंट तो हो गया है, चलो अब दूसरा साइड देखते हैं। पैसा ला लिया तो क्या पैसा लाने के बाद एक फाइनेंस मैनेजर का काम खत्म हो गया? अरे भाई, आप घर बैठे लोग जो भी लाइव स्ट्रीमिंग में देख रहे हैं, आप भी तो आंसर दो।
अरे वहां बैठे बैठे दो, टाइप मत करो तो भी चलेगा, अच्छा मगर बोलो। वहां बैठकर आप जितना आंसर मेरे साथ बोलोगे, जितना इंटरेक्ट करोगे, उतना आपको बेहतर समझेंगे ये लेक्चर्स। बोलो तो यहां पर आप, मैं बोल रहा हूं कि पैसा आ गया है तो क्या काम खत्म हो गया? बिल्कुल नहीं, इनफैक्ट आप काम शुरू होगा। वो जो पैसा आया था उसे यूज तो करना पड़ेगा, और उसे यूज करने को ही हम क्या बोलते हैं दोस्तों? उसे बोलते हैं यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स। क्या बोलते हैं दोस्तों? यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स। तो आप जो बिजनेस में पैसा लाए हो उस पैसे को क्या करो? यूटिलाइज करो। उस पैसे को बिजनेस में यूज करो, यूटिलाइज करो, उसे बोलते हैं यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स। मतलब ही इसको भी एक टेक्निकल नाम है क्या सर? जैसे उधर एक नाम था, आपने लिखा है येलो में हाईलाइट किया है, इधर भी कुछ नाम है क्या सर? यस, इधर भी नाम है दोस्तों। इसको बोलते हैं इन्वेस्टमेंट फंक्शन। इसे हम बुलाते हैं investment function. Yes my dear friends, तो ये रहा आपका investment function, utilization of funds. Utilization कितने टाइप के होते हैं दोस्तों? दो टाइप के होते हैं। वेरी गुड, दो टाइप के होते हैं। यूटिलाइजेशन कितने टाइप के होते हैं? दो। सबसे पहला टाइप आता है यूटिलाइजेशन में लॉन्ग टर्म, और फिर आएगा शॉर्ट टर्म। लॉन्ग टर्म और यहां हम लिख रहे हैं शॉर्ट टर्म। लॉन्ग टर्म के लिए जो पैसा यूज होता है उस पैसे को हम बुलाते हैं, उस एक्सपेंडिचर को हम बुलाते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर। लॉन्ग टर्म के लिए जो पैसा यूज होता है उस पैसे को हम बुलाते हैं capital expenditure. Are they important? Yes, they are very important. भाई इतना huge amount of cash outflow होगा। भाई कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलते हो बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट हो रहा है। यस सर, बड़ा अमाउंट है, छोटा तो नहीं होता है। उसके बाद लॉन्ग टर्म इंप्लीकेशंस होते हैं। आज जब कैपिटल एक्सपेंडिचर आपने कर दिया तो आपकी कंपनी के आने वाले कई साल चेंज हो जाएंगे, या तो आप आबाद हो जाओगे या तो बर्बाद हो जाओगे। मतलब ही एक करेक्ट एसेट आप सिलेक्ट कर लोगे, आपकी कंपनी के कैश फ्लोज चेंज हो जाएंगे फ्यूचर ईयर्स के लिए। और अगर आप एक गलत एसेट चूज कर लोगे ना तो आपकी कंपनी के कई सालों के कैश फ्लोज हिल जाएंगे। तो ऐसे सिचुएशन में कैपिटल एक्सपेंडिचर्स को हम लोग बहुत बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं, और इसीलिए कैपिटल एक्सपेंडिचर्स को हमने सोच समझ के लेना चाहिए। पहला आता है रीजन ह्यूज इन्वेस्टमेंट, मैं लिख रहा हूं आपके लिए ह्यूज इन्वेस्टमेंट। दूसरा रीजन लॉन्ग टर्म इंपैक्ट, जो फैसले आप ले रहे हो वो कई साल बदल रहे हैं आपके। बिल्कुल सही है सर। और तीसरा रीजन दोस्तों कि ये जो फैसले हैं ये रिवर्सिबल नहीं होते, एक बार ले लिया सो ले लिया। मतलब क्या सर? मतलब अगर मैं कोई एसेट परचेज कर रहा हूं, लेट अस से 2 करोड़ का है, तो क्या मैं उसको महीने भर बाद बोल सकता हूं after 1 month that I am not able, you know, liking the asset, let us you know sell it off. ऐसे रिवर्सिबल फैसले नहीं होते ये। अगर आप ऐसा करने जाओगे तो आपको ह्यूज कैपिटल लॉसेस होंगे। सो ऑब्वियसली इन फैसलों को हम बुलाते हैं इरिवर्सिबल। इरिवर्सिबल। तो भाई ये तीन रीजंस की वजह से कैपिटल एक्सपेंडिचर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये तीन रीजंस को तो अच्छे से देख लो, ये तो बिल्कुल शादी जैसा हो गया। शादी का फैसला हमारी जिंदगी में इंपॉर्टेंट है क्या बच्चा लोग? यस सर, ये इसलिए तो कर रहे सर, शादी अच्छा करना चाहिए, है ना। तो भाई शादी का फैसला इतना इंपॉर्टेंट है because of this three reasons. शादी में इंडिया में होता है huge investment, big fat wedding करते हो आप। देन शादी के फैसले से लॉन्ग टर्म इंपैक्ट होता है, क्योंकि अब एक सही लाइफ पार्टनर जिंदगी आबाद, नहीं तो आपको पता है बर्बाद। तो भाई लॉन्ग टर्म इंपैक्ट होगा आपके शादी के फैसले का भी, तो सोच समझ के लो, फैसला आज लेना है, जिंदगी भर निभाना है। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, इरिवर्सिबल। तो भाई शादी का फैसला तो इरिवर्सिबल ही है। इंडिया में तो 7 जन्मों की शादी होती है, एक जन्म नहीं 7 जन्मों की शादी होती है, तो ऐसे फैसले रिवर्स नहीं होते, तो सोच समझ के लेना चाहिए। तो भाई यही सेम रीजंस की वजह से कैपिटल एक्सपेंडिचर्स इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए फाइनेंस मैनेजर बहुत एक्स्ट्रा केयरफुल रहकर ये फैसलों को लेता है। और इन्हीं फैसलों को लेने के लिए फाइनेंस मैनेजर क्या करता है, ही यूजेस कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स। क्या यूज कर रहा है वो? कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स यूज कर रहा है, कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स यूज कर रहा है वो, और फिर वो फैसले ले रहा है। तो कैपिटल बजटिंग टेक्निक क्या होता है सर, वो तो पढ़ लेंगे, don't worry at all. Capital budgeting techniques वो लोग यूज करते हैं, मतलब एक स्पेशलाइज्ड टेक्निक है for capital expenditures for long term investments. Yes, तो वो टेक्निक्स यूज कर कर ही फैसले लिए जाएँगे। डन सर, लॉन्ग टर्म तो समझ गया सर, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तीन रीजन है सर। और उसके अलावा उसको यूटिलाइज करने के लिए, उसको फैसले लेने के लिए हमारे पास एक टेक्निक भी है सर, जिसको हम बुलाते हैं कैपिटल बजटिंग टेक्निक्स। बिल्कुल सही है। अब इसके आगे क्या, इसके आगे आता है दोस्तों शॉर्ट टर्म। गाइज जब मैं बोलता हूं शॉर्ट टर्म यूटिलाइजेशन, तो शॉर्ट टर्म यूटिलाइजेशन मतलब मेनली किसमें आता है देख लीजिए। शॉर्ट टर्म का यूटिलाइजेशन जो है मेनली दो चीजों में देखा जाएगा। सबसे पहले शॉर्ट टर्म जब हम बोलते हैं तो management of working capital picture में आता है। What is working capital sir? Day to day activity में जो पैसा लगता है उसे बुलाते हैं वर्किंग कैपिटल। तो जो रनिंग के लिए पैसा लगता है, वर्किंग के लिए पैसा लगता है, उसे हम बुला रहे हैं working capital. And working capital जो है वो शॉर्ट टर्म नेचर के होते हैं। तो आपको ऑब्वियसली शॉर्ट टर्म फैसले जो है वो सोच समझ के लेने चाहिए। मैनेजमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल में हम लोग क्या करेंगे सर? हम इंश्योर करेंगे बेटा कि तुम्हारा वर्किंग कैपिटल जो है वो जरूरत से ज्यादा नहीं होना चाहिए और जरूरत से कम नहीं होना चाहिए। जरूरत से ज्यादा नहीं होना चाहिए। क्यों सर? अगर जरूरत से ज्यादा पैसा ब्लॉक रहेगा बेटा डे टू डे वर्किंग में, तो उस एक्स्ट्रा पैसा जो ब्लॉक हुआ है उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, यस, उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, उसको हम बुलाते हैं जरूरत से ज्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। जरूरत से कम रहेगा तो क्या होगा सर? वर्किंग कैपिटल जरूरत से कम रख देते हैं सर, 30 लाख का रिक्वायरमेंट था, हम लोग 20 लाख की वर्किंग कैपिटल रखेंगे। तो guys day to day working में अगर पैसा कम रहेगा तो आपका रेपुटेशन, आपका गुडविल खराब होगा, आपके पास enough cash and bank balance नहीं रहेगा पे करने के लिए, डे टू डे खर्चे पे करने के लिए, आपका बिजनेस प्रॉब्लम में आ जाएगा। लोग आप पर ट्रस्ट नहीं करेंगे क्योंकि आपके पास पैसा देने के लिए पैसा नहीं है। शॉर्ट टर्म में आपने पैसा जरूरत से कम रखा तो आपका गुडविल, रेपुटेशन सब खराब हो सकता है। तो डेफिनेटली आपने क्या करना चाहिए, ओवरऑल मैनेजमेंट करना चाहिए वर्किंग कैपिटल का, और इंश्योर करना चाहिए कि आपका जो वर्किंग कैपिटल है वो जरूरत से कम नहीं होना चाहिए और जरूरत से ज्यादा नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सही है। अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात, हर साल कंपनी कमाता है प्रॉफिट। यस, कंपनी की बात कर रहा हूं मैं, कंपनी कमाता है प्रॉफिट, तो कंपनी वो प्रॉफिट क्या करता है, डिविडेंड के तौर पे बांट देता है। क्या कंपनी वो प्रॉफिट डिविडेंड के तौर पे बांट देता है? बिल्कुल नहीं, कुछ पार्ट बांटता है, कुछ पार्ट रिटेन करता है। ये, ये फैसले जो होते हैं, ये जो फैसले होते हैं इसको बोलते हैं डिविडेंड डिसीजंस। क्या बोलते हैं इसको? Dividend decisions. तो ये भी तो डे टू डे वर्किंग में लेना है अपने को, कितना डिविडेंड बांटना है और कितना प्रॉफिट रिटेन करना है। तो डिविडेंड डिसीजंस एवरी ईयर लेना पड़ता है। यस, कभी-कभी तो साल में बीच में भी लेना पड़ता है, जिसको आप बुलाते हो interim dividend. Yes sir, yes sir बुलाते हैं सर, इंटरिम डिविडेंड भी बुलाते हैं जो ड्यूरिंग द ईयर दिया जाता है। और एक जो डिविडेंड है वो दिया जाता है सर आपके ईयर के एंड पे, उसको बोलते हैं फाइनल डिविडेंड सर। बिल्कुल सही है। शिवानी क्या बोल रही है sir, I had cleared group, I had cleared group 2, I am still watching your lectures just for investment knowledge. Wow Shivani, wow, great great great, keep watching. And obviously CA Prashant Sarda नाम का चैनल है, वो भी सब्सक्राइब करके रखो। वहां पर केस स्टडीज वगैरह, फाइनेंशियल केस स्टडीज मैंने काफी टाइम पहले से अपलोड किया है और फिर से हम रीएक्टिवेट होने वाले, उस चैनल को एक्टिवेट करने वाले और ज्यादा केस स्टडीज आने वाले, फाइनेंशियल स्कैम्स वहां पर कवर करेंगे हम, तो मजा आएगा। Shivani, good to hear that you have cleared that group 2, great. And now I can officially say you welcome to CA final. Yes, चलिए तो बस दोस्तों जितने लोग ये मेरे साथ इस लेक्चर में जुड़े हैं, मैं भी आपको जल्द से बोलना चाहूंगा वेलकम टू सीए फाइनल। और वहां पर भी हम पढ़ेंगे साथ में एएफएम का subject advanced financial management. Yes, तो चलिए डिविडेंड डिसीजंस, कितना प्रॉफिट रिटेन करना है और कितना प्रॉफिट डिविडेंड के तौर पे बांटना है। मैनेजमेंट ऑफ वर्किंग कैपिटल, कि आप जरूरत से कम वर्किंग कैपिटल मत रखिए, जरूरत से ज्यादा मत रखिए। ये होता है management of working capital. Short term में ये फैसले, फैसले फाइनेंस मैनेजर को लेने होते हैं। चलो बढ़िया है। तो यहां पर हम बोलेंगे कि भाई पैसा तो आ गया था, प्रोक्योरमेंट हो गया, पैसा यूज भी हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया। यस सर, तो अब तो काम खत्म हो गया ना। अच्छा, इन्वेस्टमेंट का टारगेट क्या रहेगा आपका, यूटिलाइजेशन का टारगेट क्या रहेगा? जब जब पैसा इन्वेस्ट करोगे तो टारगेट रहेगा मैक्सिमम रिटर्न्स का। टारगेट क्या रहेगा सर? मैक्सिमम रिटर्न्स कमाना है बेटा आपको, आपके पैसों पर आपको कमाना है मैक्सिमम रिटर्न्स, ये आपका टारगेट होना चाहिए। जैसे यहां पर आपने बोला था, देखिए लीस्ट कॉस्ट, तो यहां पर आप बोल रहे हो मैक्सिमम रिटर्न्स। ये जो ग्रीन कलर में मैंने हाईलाइट किया है ये है आपका लीस्ट कॉस्ट और वहां पर है आपका मैक्सिमम रिटर्न्स। बिल्कुल सही है। जितना इन दोनों के बीच में गैप रहेगा कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी उतना अच्छा रहेगा। Positive gap obviously, cost of capital minimum and returns maximum. जितना गैप ज्यादा रहेगा उतना प्रॉफिटेबिलिटी ज्यादा रहेगा, उतना कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। यस, सो ये होता है प्रोक्योरमेंट, ये होता है यूटिलाइजेशन। वेरी गुड सर, मैंने आपके रिविजन्स वॉच किए थे सर, सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड वाले। Very good Shivani, very good. Now see everyone focus, क्या बोल रहे हैं कि भाई पैसा आ चुका है प्रोक्योरमेंट, अब यहां पर बोल रहे हैं कि मैक्सिमम रिटर्न्स चाहिए, यूटिलाइजेशन, बढ़िया है सर। अब देखिए, अब ध्यान दीजिए इधर, व्हाट आई एम सेइंग, पैसा तो आ गया था, इन्वेस्टमेंट तो हो गया, रिटर्न्स भी मैक्सिमम आ गए। अब एक फाइनेंस मैनेजर इंश्योर करेगा कि उसका परफॉर्मेंस कैसे चल रहा है। ये सब होना चाहिए था, ये एवरी ईयर हो रहा है क्या, एवरी क्वार्टर हो रहा है क्या, एवरी मंथ हो रहा है क्या? इसके लिए होता है there is something called as performance evaluation. तो कंपनी क्या करता है, खुद का परफॉर्मेंस इवैल्यूएट करता है फाइनेंस मैनेजर के थ्रू। इसी को बोलते हैं performance evaluation. Yes, performance evaluation. And performance evaluation ना गाइस, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन ना वेरियस टूल्स यूज करके किए जाते हैं। उसमें cash flow, fund flow, ratio सब आता है, बट आपके सिलेबस में सिर्फ रेशियो एनालिसिस है, क्योंकि कैश फ्लो स्टेटमेंट तो आपने अकाउंट्स में पढ़ लिया, एडवांस्ड अकाउंट्स में। यस, तो फिर यहां पर क्या आता है, यहां पर आता है रेशियो एनालिसिस।
fm में आ जाता है रेशियो एनालिसिस। तो फिर यहां पर हम लोग परफॉर्मेंस इवैल्यूएट करेंगे by using ratio analysis. I am sure कि तुम में से काफी लोग, काफी लोगों ने आपके ट्वेल्थ में रेशियो एनालिसिस कवर किया रहेगा, नो डाउट किया रहेगा। बट वहां पर आपने अगर थोड़ा भी मैकेनिकल पढ़ा रहेगा ना, मैं आपको गारंटी देता हूं इस बैच में एकदम कंसेप्चुअल पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और फटाफट फटाफट ये सब चीजें आपके दिमाग में कंसेप्चुअली उतारने की गारंटी मेरी। यस गाइस, तो ये ओवरऑल फाइनेंस मैनेजर ने करना चाहिए, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन करना चाहिए रेशियो एनालिसिस के थ्रू। तो ये सब होना चाहिए दोस्तों। यस, और ये एक फाइनेंस मैनेजर ही करता है। तो ये सर, ये तो समझ गया सर, फाइनेंस मैनेजर ये सब करता है, ओके सर डन। तो गाइस यही है आपका सिलेबस, यही है आपका सिलेबस एवरीवन। यस, ये आपका सिलेबस है जो स्क्रीन पर आप देख रहे हो। कैसे सर ये सिलेबस हो सकता है? ये देखिए दोस्तों, basics of financial management chapter number 1 है आपका। आप इंडेक्स सामने रखना है तो सामने रख लीजिए, ये आपका इंडेक्स है, देख सकते हो आप। यस, दूसरा आपका नेक्स्ट टॉपिक आपके सिलेबस में आता है दोस्तों लेवरेजेस। उसके बाद आपके सिलेबस में आता है कैपिटल स्ट्रक्चर, थर्ड टॉपिक है अपने सीक्वेंस में। फोर्थ टॉपिक है अपने सीक्वेंस में cost of capital. Fifth topic आपके सीक्वेंस में, अगर आप इंडेक्स भी देख लोगे तो फिफ्थ टॉपिक आपके सीक्वेंस में है रेशियो एनालिसिस। यस, फिर आता है आपका टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग, फिर कैपिटल बजटिंग, फिर डिविडेंड डिसीजंस, फिर वर्किंग कैपिटल। तो जो जो आप इस इंडेक्स में देख रहे हो दोस्तों, ये और कुछ नहीं, आपका सिलेबस था जो हमने कवर कर लिया एज इंट्रोडक्शन। देखिए टाइप्स ऑफ फाइनेंसिंग, देखिए यहां पर है आपका कैपिटल बजटिंग टेक्निक, मेरा फेवरेट टॉपिक है ये आपके पूरे सिलेबस में से सबसे ज्यादा रियलिस्टिक रियल लाइफ में यूज आने वाला टॉपिक है capital budgeting technique, management of working capital, dividend decisions, ratio analysis, ये पूरे के पूरे आपके टॉपिक है दोस्तों। एक फाइनेंस मैनेजर क्या करता है ये हमने ऑलरेडी कवर कर लिया। ये फाइनेंस मैनेजर क्या करता है ये हमने कवर कर लिया, और यही है आपका सीए इंटरमीडिएट का सिलेबस पूरा। और my dear friends, let me tell you one thing very frankly कि भाई अगर आपने लगभग लगभग ऑलमोस्ट 45 मिनट्स में ये सब चीजें कवर कर ली एज अ सिलेबस, तो आप सोच सकते हो कि सिलेबस का ओवरव्यू तो आ गया है, अब हम चैप्टर वाइज देखेंगे, अब हम चैप्टर वाइज देखेंगे क्या क्या होता है। And very first topic to start with today will be first, that is basics of financial management. और इसके अंदर हम पढ़ेंगे टाइम वैल्यू ऑफ मनी। आपको आज के ही लेक्चर में पूरा फ्लेवर आ जाएगा मेरे teaching का, एंड आपको समझ जाएगा, अब तक तो आ ही गया रहेगा, बट इसके आगे भी आपको प्रैक्टिकल जब मैं पढ़ा रहा हूं तो उसमें आपको समझेगा कि मैं जब बोलता हूं बेसिक से पढ़ते हैं, मैथमेटिकल कैलकुलेशन सीखते हैं, लॉजिक्स सीखते हैं, आंसर के इंटरप्रिटेशन सीखते हैं, तो गाइज आप सिर्फ मार्क्स नहीं कमाते हो, आप एक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ अच्छे सीए बनोगे। एंड यही मेरा एक सपना है कि मेरा हर स्टूडेंट जो है वो क्राउड से स्टैंड आउट दिखना चाहिए, उसको कंपनी में रिकग्निशन मिलना चाहिए because of what knowledge he has. Ultimately वो इंपॉर्टेंट था लाइफ में दोस्तों, ठीक है।
सर लेकिन सीए कंपनी को फाइनेंशियल मैनेजमेंट कर करके देगा तो उसका तो वो उसका स्टैट्यूटरी ऑडिट नहीं कर सकता है। यस ऑब्वियसली स्टैट्यूटरी ऑडिट के लिए भाई रिलेटेड पार्टी वगैरह कुछ क्लॉजेस भी होते हैं, अल्टीमेटली वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, वो सब भी होता है। अर्शिया खान क्या पूछ रहे, सर मई 24 में फर्स्ट अटेम्प्ट दूंगी सर, मैं रेगुलर परचेज करने में लेट हो गया है, क्या मैं एग्जाम ओरिएंटेड परचेज कर सकते हो सर, सिलेबस कवर हो जाएगा क्या, रेगुलर ले लूं? अर्शिया खान, अगर आपके पास वक्त है मेरे होमवर्क्स करने का तो आप ये बैच भी कंटिन्यू कर सकते हो। ये बैच और रेगुलर बैच के नोट्स जो है बिल्कुल पूरा का पूरा कवरेज सेम रहेगा आपका, सिर्फ फर्क क्या है, वहां पर मैं एवरीडे 1 या 2 होमवर्क देता हूं, यहां पर आपका एवरीडे 4-5 होमवर्क भी हो सकते हैं। That's the only thing. And conceptual clarity वगैरह जो वहां मिलती है यहां पर भी मिलती है, कम टाइम में मिलती है। जो लोगों के लर्निंग फास्ट है, जिन लोगों को लगता है कि मुझे इतना स्लो नहीं पढ़ना है, मेरे पास वक्त है, मैं fm को दे सकता हूं दिन में और 2 घंटा एक्स्ट्रा फॉर होमवर्क, बस ये बैच उन्हीं के लिए, और पूरा का पूरा कवरेज सेम रेगुलर जैसा हो जाएगा। Nothing to worry at all. पूरा ईच एंड एवरी क्वेश्चन वहां का यहाँ पे कवर किया हुआ है, तो ऐसा कोई पार्ट नहीं रहेगा जो वहां पे मैंने कवर किया और यहाँ नहीं किया। बस सिर्फ वहां थोड़ा हैंड होल्डिंग के साथ बहुत अच्छे से शिद्दत से डिटेल में डिस्कस करते हुए आराम से रिवाइज करते हुए चलते, यहाँ पर वक्त को ध्यान में रखते हुए इतना ज्यादा डिटेल में बहुत अच्छे से बोलने से अच्छा मैं पूरा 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 पार्ट जो समझाना है बहुत बेहतरीन तरीके से कम से कम टाइम में प्रिसाइजली बोलकर आगे बढ़ जाता हूं एंड होमवर्क ज्यादा देता हूं ताकि आपका प्रैक्टिस हो। एग्जाम ओरिएंटेड बैच मतलब आप एग्जाम को ध्यान में रखकर ये बैच कर रहे हो, दैट्स द ओनली थिंग। चलिए तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं वेरी फर्स्ट टॉपिक के साथ, और आपका पहला टॉपिक क्या है सर? हमारा पहला टॉपिक दोस्तों ये देखिए, ये आपका पूरा का पूरा बुक है जो सॉफ्ट कॉपी में मेरे Telegram चैनल पे आपको मिल जाएगा। मेरा Telegram चैनल जो है वो है CA Prashant Sarda dash intermediate FM, CA Prashant Sarda dash intermediate FM वो है, और ऑब्वियसली वी स्मार्ट का भी Telegram चैनल है, आप ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको सभी अपडेट्स वहां पर मिल जाएंगे, डोंट वरी एट ऑल। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं वेरी फर्स्ट टॉपिक। यहाँ पर फर्स्ट टॉपिक जो है वो है scope and objective of financial management, जिसको हम बुलाते हैं basics of financial management. Yes, इसमें देखिए, देखिए क्लियरली लिखा है two basic aspects of financial management. आपके एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए two basic aspects of financial management, तो बेसिकली दो चीजें फाइनेंस मैनेजर क्या करता है, one is procurement of funds, the other is utilization of funds. एक प्रोक्योरमेंट करता है, एक यूटिलाइजेशन करता है, बस वही दो चीजें आपको लिखनी है यहाँ पर। और जो प्रोक्योरमेंट में हमने डिटेल में डिस्कस किया था, वेरियस सोर्सेस ऑफ फाइनेंस होते हैं, उनके अंदर आरसीसी देखा जाता है, रिस्क कॉस्ट कंट्रोल, बस वही चीजें लिखनी है आपको। जैसे कि यहां पर प्रोक्योरमेंट के अंडर लिखा हुआ है the cost of fund should be dash, the cost of fund should be minimum and hence there should be, and hence a proper dash of risk and control factor become essential. A proper dash of risk and control factor becomes essential. Proper balance, proper balance of risk and control factors becomes essential. तो आपका ये आरसीसी का लॉजिक हो गया, risk, cost and control. Cost of funds minimum होना चाहिए, रिस्क एंड कंट्रोल बैलेंस होना चाहिए according to size of company. Yes, इसके बाद utilization, utilization should give you maximum returns. Utilization दो टाइप के होते हैं, एक शॉर्ट टर्म, एक long term. Yes, very good. Now risk, cost and control की बात करेंगे तो सबसे पहले ओन फंड्स का रिस्क, ओन फंड्स का रिस्क, ओन फंड्स मतलब इक्विटी शेयर्स, इनका रिस्क कैसे होता है? लीस्ट होता है, सबसे कम होता है। और डेट फंड जो है उसका रिस्क हाई होता है, उसका रिस्क हाई होता है। क्यों सर ऐसा क्यों बोल रहे हो आप सर कि ओन फंड्स का रिस्क कम है और डेट फंड मतलब लोन फंड का रिस्क ज्यादा है? क्योंकि गाइस जब आप लोन लेते हो आप periodically fixed rate of interest का कमिटमेंट दे दिए हो, आपका प्रॉफिट मुनाफा कुछ भी हो, घाटा नुकसान जो भी हो, आपको फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट देना है डिबेंचर होल्डर्स को। You are suppose to pay fixed rate of interest irrespective of your profitability. Yes sir, commitment दे दिया है सर, प्रॉफिटेबिलिटी कुछ भी हो, हाई हो या लो हो, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट कमिट किया है तो दस ही देना पड़ेगा सर। बात तो सही बोला आपने। यहां पर आ जाता है रिस्क, कौन से केस में? डेट के केस में। और तो और डेट के केस में एक और पंगा है, एक और प्रॉब्लम है सर, वो क्या है? डेट के केस में अगर आप एक बार पैसा ले लेते हो तो आपको रीपेमेंट भी करना होता है। अगर डेट का लाइफ रहेगा फाइव इयर्स सेवन इयर्स, तो उसके बाद पैसा तो वापस लौटाना ही पड़ेगा, प्रिंसिपल अमाउंट रीपे करना ही पड़ेगा, इररेस्पेक्टिव ऑफ कि उस समय पैसा है या नहीं है। उस समय आपका फाइनेंशियल पोजीशन क्या है वो नहीं मायने रखता है। अगर आपके पास पैसा नहीं है, ये लोग आपके एसेट भेज देंगे, सिक्योर डिबेंचर होते हैं, हाँ टर्म लोन भी सिक्योर्ड होता है, तो भाई आपका एसेट भेज दिया जाएगा मगर पैसा तो वसूल किया जाएगा। यस, इसीलिए रिस्क ऑफ डेट कैपिटल जो है वो हाई है। और इक्विटी के केस में ऐसा बिल्कुल नहीं होता है दोस्तों। इक्विटी वाले तो बहुत मासूम हैं, बोलते हैं पैसा ले लो, लौटाना है तब लौटाना, हम लौटाने की बात भी नहीं करेंगे। मतलब ये लोग प्रिंसिपल रीपेमेंट मांगते ही नहीं है, इसलिए तो company redemption of equity shares नहीं करता है। आपने भी तो फाउंडेशन में रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर पढ़ा होगा, प्रेफरेंस शेयर पढ़ा होगा, इक्विटी शेयर रिडम्पशन कभी पढ़ा है? इक्विटी शेयर्स कभी रिडीम नहीं होते, दो ही केसेस में उनके पैसे उनको वापस लौटाए जाते। बोलिए फटाफट, सोचिए जरा, यस, दो ही केसेस में। पहली बात तो आप रिकॉर्डेड भी देख रहे होंगे तो भी स्ट्रेट बैठो, अलर्ट रहो, आंसर दो, ठीक है। सब लोग बोलो जल्दी फटाफट फटाफट। दो ही केसेस में उनके पैसे उनको वापस दिए जाते हैं। कौन से वो दो केसेस है जहां पर उनके पैसे उनको वापस दिए जाएंगे दोस्तों? कौन से ऐसे दो केसेस है जहां पर इक्विटी वालों को पैसे उनको वापस दिए जाएंगे? रिडम्पशन तो करना नहीं है, कमिटमेंट है ही नहीं रिडम्पशन का। Yes, very good Mrunal, buyback, very good. Situation one बिल्कुल सही बोल रहे हो आप, बायबैक। एंड दूसरा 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 दूसरा, come on come on come on come on everyone, buyback के अलावा और क्या रहेगा? दो केसेस में उनके पैसे उनको वापस दिए जाएंगे। बायबैक ऑफ शेयर में तो दिए जाएंगे। Liquidation, very good very good, liquidation, buyback and liquidation, ये दो केसेस में उनके पैसे उनको वापस दिए जाते हैं। यस माय डियर फ्रेंड्स, तो ऐसे दो तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी की कंडीशंस हो गए, तो बाकी तो पैसा मांग नहीं रहे भाई, और क्या चाहिए। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, फिक्स्ड कमिटमेंट भी नहीं मांग रहे ये लोग। ये लोग आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट मत दो बोल रहे, क्योंकि ये लोग इंटरेस्ट मांगते नहीं है, इक्विटी डिविडेंड मांगते हैं जिसका रेट फिक्स नहीं होता है, जिसका रेट फिक्स नहीं होता है। यस, तो भाई यहां का तो बहुत ही अच्छा है, चंगा काम है, एकदम बढ़िया काम है, उम्दा काम है। क्या काम है सर? पैसा ये दे देते, वापस मानते ही नहीं है पैसा, रीपेमेंट करना नहीं है, और जब तक यूज कर रहे तब तक फिक्स रेट ऑफ रिटर्न भी नहीं देना है। हाई प्रॉफिट हुआ हाई रिटर्न दे दो, लो प्रॉफिट हुआ लो रिटर्न दे दो, मतलब इक्विटी डिविडेंड का रेट तो फिक्स है ही नहीं। रिस्क सबसे कम और डेट के केस में रिस्क सबसे ज्यादा। अब आते हैं कॉस्ट की हद तक। कॉस्ट सबसे खतरनाक है, जो मासूम चेहरे देख रहे हैं ना, भोली सूरत दिल के खोटे ये, ये जिनकी आपको मासूम शक्ल दिख रही है ना, इनका कॉस्ट जो है वो सबसे हाईएस्ट होता है, मोस्ट एक्सपेंसिव है ये। और डेट वाले जो आपको बहुत कड़क नजर आ रहे थे, रिस्क, अरे पैसा वापस दे हाँ, और fix rate of dividend interest भी देना पड़ेगा, ये लोग कड़क बात करने वाले लोग हैं ना, इनका कॉस्ट सबसे कम है, कंपैरेटिवली लो। क्यों सर ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप? दो बातें दोस्तों इधर भी, जैसे उधर दो बातें थी, periodically fixed rate of return and principal repayment, वैसे इधर भी दो बातें दोस्तों, सुन लो अच्छे से। जो आपके डेट वाले लोग हैं ना, ये लोग आपको मांगते हैं इंटरेस्ट और आप पे करते हो इंटरेस्ट जो डेबिट होता है पीएनएल में। लेट मी एक्सप्लेन यू, वो डेबिट हो जाता है पीएनएल अकाउंट में, और अगर आप profit and loss account imagine करो, ये देखिए, ये आपका पीएनएल अकाउंट है और यहां डेबिट हो गया टू इंटरेस्ट।
मे बी टेन रुपीज। तो आपका नेट प्रॉफिट जो है वो टेन रुपीज से कम हो गया ना। यस सर, टेन रुपीज से कम हो गया। तो मान लीजिए आपका नेट प्रॉफिट जो है वो ये डेबिट करने के बाद सौ आ रहा है। यस, डेबिट करने के बाद सौ आ रहा है, तो ऑब्वियसली आप तो टैक्स इस पर ही लगाओगे, तीस परसेंट टैक्स रहेगा तो थर्टी का टैक्स आएगा। यस सर, बिल्कुल सही है। हम डिबेंचर होल्डर को दस रुपया इंटरेस्ट दिए, अब बचा हुआ प्रॉफिट था सौ रुपया, इस पर हम टैक्स भरेंगे थर्टी रुपीज का। अब जस्ट इमेजिन करो यही सेम कंपनी है, instead of paying dividend, uh, interest they have paid dividend. Instead of paying interest to debenture holder they have not used debt, suppose they have used equity. तो अब मुझे बताइए इस कंपनी का नेट प्रॉफिट कितना होता था? इस कंपनी का नेट प्रॉफिट कितना होता था दोस्तों? इन कंपनी का नेट प्रॉफिट होता था आपका एक सौ दस। क्यों सर? डिविडेंड पे किया ना सर, वो डेबिट करो ना इधर। Dividend paid to equity shareholders कभी भी पीएनएल अकाउंट में डेबिट नहीं होता, पीएनएल अप्रोप्रिएशन में डेबिट होता है। आपका जो इंटरेस्ट है जो उधर लिखा है, ये इंटरेस्ट, ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, बट इक्विटी डिविडेंड कभी इधर डेबिट नहीं होता because it is not charge against profit. Sir ये क्या होता है सर, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट क्या होता है? जो पीएनएल डेबिट होना अलाउड है और टैक्सेशन अलाउ करता है, आपके टैक्सेशन की भाषा में एडमिसिबल एक्सपेंस, तो उसे बोलते हैं चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट। ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट नहीं है दोस्तों इक्विटी डिविडेंड। इक्विटी डिविडेंड तो पीएनएल अप्रोप्रिएशन में आने वाला आइटम है। तो भाई साहब इसका मतलब टैक्स जो है तीस परसेंट से एक सौ दस पर लगने वाला है। यस सर, अगर एक सौ दस पर लगेगा तो थर्टी थ्री का टैक्स आएगा ना दोस्तों। कितना टैक्स आएगा? थर्टी थ्री का टैक्स आएगा। तो भाई साहब इसका मतलब ये इंटरेस्ट दस रुपए डेबिट होने की वजह से मेरा सीधा सीधा तीन रुपए का सेविंग हो गया। यस डेफिनेटली। और उसको निकालने का दूसरा तरीका भी है, दस को सीधा सीधा टेन थर्टी परसेंट से मल्टीप्लाई कर दो। दस को अगर मैं थर्टी परसेंट से मल्टीप्लाई करूं तो भी तीन रुपया ही आता है। क्या बुलाते हैं सर इस तीन रुपए को? टैक्स शील्ड। क्या बुलाते हैं इसको? Tax shield. लुक कंसेप्चुअली कितना स्क्रैच से हम लोग पढ़ रहे हैं, एकदम बेसिक से हम लोग पढ़ रहे हैं, ऐसे ही समझाया जाएगा बैच में कॉन्सेप्ट्स। तो ये होता है दोस्तों डिफरेंस जो हम यहाँ पर टैक्स में ज्यादा दे रहे थे और उधर कम दे रहे हैं। उधर कम दे रहे बिकॉज उधर के पीएनएल में डेबिटेड था इंटरेस्ट, और यहाँ ज्यादा दे रहे बिकॉज यहाँ पर डेबिट नहीं कर सकते equity dividend. Equity dividend PNL account में डेबिट नहीं होता, इसके बाद जो बिलो लाइन आइटम बनता है पीएनएल अप्रोप्रिएशन, वहाँ डेबिट होता है। तो इसका मतलब सर टैक्स तो बच रहा है because of payment of interest. Yes दोस्तों, और इसी को बोलते हैं interest tax shield. Tax shield, shield मतलब प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन अगेंस्ट टैक्स, इसको बोलते हैं टैक्स शील्ड।
डन सर, समझ गया। तो इसका मतलब तो ये बहुत क्लियर है दोस्तों कि भाई टैक्सेशन में इंटरेस्ट यूज मतलब पे करना ज्यादा बेटर रहेगा compare to equity dividend. Interest pay करना बेटर है कंपेयर टू इक्विटी डिविडेंड, बिल्कुल सही है। तो चलिए इसका मतलब बहुत सिंपल है, जब जब मैं इक्विटी डिविडेंड पे करूं तो वो तो पीएनएल डेबिट हो ही नहीं रहा है, उस पर इनफैक्ट मेरा कोई टैक्स बच नहीं रहा है। यहां पर जब मैं इंटरेस्ट पे कर रहा हूं तो वो तो भाई टैक्सेशन के लिए अलाउड है, चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, उसकी वजह से मुझे मिल रहा है टैक्स शील्ड। एक और रीजन है दोस्तों कि इक्विटी डिविडेंड ज्यादा कॉस्टली है, इक्विटी वाला फंड ज्यादा कॉस्टली है, और उसका रीजन है दोस्तों कि इक्विटी वाले लोग जो है वो रियल ओनर्स है, they are the real owners, तो उनके एक्सपेक्टेशन कभी भी हाई होते हैं। तो सर इनका क्या होता है सर, ये ओनर नहीं है, ये आउटसाइडर है, और इनके एक्सपेक्टेशन लो नहीं होते, हाई नहीं होते, फिक्स होते। दस परसेंट बोला ना तो दस ही देना पड़ेगा, अब वो हाई है या लो है पता नहीं, फिक्स है। यहां के एक्सपेक्टेशन फिक्स है। जब ज्यादा प्रॉफिट होता है तो भी ये लोग तुमसे दस परसेंट ही मांगेंगे, जब यहां पर ज्यादा प्रॉफिट होगा ना तो इक्विटी वाले तुम्हारी जान ले लेंगे, बोलेंगे अब ज्यादा प्रॉफिट हुआ है तो ज्यादा डिविडेंड दो। यस, तो यहां के एक्सपेक्टेशंस कभी भी हाई होते हैं, यहां के एक्सपेक्टेशन फिक्स होते हैं। तो कभी भी ये सस्ता बना और ये महंगा हो गया, टैक्सेशन के लिए इधर कोई बेनिफिट नहीं है, ये डिविडेंड है, पीएनएल अकाउंट डेबिट नहीं होता है, पीएनएल अप्रोप्रिएशन में जाता है, टैक्स बचता नहीं है, ये पीएनएल अकाउंट जाएगा बिकॉज ये इंटरेस्ट है, और इसकी वजह से नेट प्रॉफिट घटेगा और आने वाला टैक्स भी कम आएगा। तो ओवरऑल रिस्क लो है, कॉस्ट सबसे ज्यादा है, और यहां पर डेट के केस में रिस्क ज्यादा है और कॉस्ट लो है। तो एक में एक फायदा है, एक में एक फायदा है, करे तो क्या करे, बैलेंस कर। इसीलिए तो कैपिटल स्ट्रक्चर में हम क्या करते हैं, मिक्स और कॉम्बिनेशन ऑफ फंड्स बनाते हैं। कुछ पैसा डेट से आता है, कुछ पैसा इक्विटी से आता है। अगर सिक्सटी परसेंट पैसा इक्विटी से आया, फोर्टी डेट से आया, तो sixty forty three to two को हम बुलाते हैं कैपिटल स्ट्रक्चर। कैपिटल स्ट्रक्चर माने के composition. Yes, very good. And what about control my dear friends? Control मतलब मैनेजमेंट वोटिंग पावर, और वोटिंग पावर का डाइल्यूजन तभी होगा, कंट्रोल का डाइल्यूजन तभी होगा जब हम कंपनी क्या इश्यू करती है, equity share holders, fresh issue of shares. और जब फ्रेश इश्यू ऑफ डेट होता है, मतलब कंपनी और डेट लेता है, उस वक्त no dilution of control, because friends आपके डेट होल्डर्स को वोटिंग पावर्स नहीं मिलते। क्या नहीं मिलते sir? Voting power. Voting power कहां मिलते हैं उनको? तो उनको कोई वोटिंग पावर नहीं मिलता है। जबकि इधर जैसे इक्विटी इश्यू किया तो फ्रेश जो शेयर्स इश्यू किए उनको भी वोटिंग पावर मिल गए। यस, डाइल्यूशन ऑफ कंट्रोल। तो बात तो सर समझ में आ गई, रिस्क कॉस्ट कंट्रोल जिसको आप बुलाते थे सर आरसीसी, बिल्कुल समझ में आ गया सर, क्या कंसेप्ट है पूरा समझ में आ गया। आरसीसी प्रोक्योरमेंट के वक्त ये देखा जाता है दोस्तों। चलो अब आते हैं time value of money practical की तरफ।
ओके, तो थियोरेटिकल पार्ट कवर हो गया। एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बताया आपको कैसे कॉस्ट कम है, कैसे ज्यादा है, कौन सी चीज एमसीक्यू में आ सकती है। The cost of dash capital is low, the risk of dash capital is high. Boss ये सब चीजें एमसीक्यू में आ सकती है, तो इसीलिए थोड़ा अच्छे से इसको हमने कॉन्सेप्चुअली डिस्कस किया। अब बात करते हैं दोस्तों टाइम वैल्यू ऑफ मनी की। किसकी बात करेंगे? टाइम वैल्यू ऑफ मनी की बात करेंगे। तो गाइस रेलेवेंस क्या होता है टाइम वैल्यू ऑफ मनी का? क्यों हम पढ़ते हैं टाइम वैल्यू ऑफ मनी? या मैं आपको एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं कि भाई आपको प्रेजेंट मनी चाहिए या फ्यूचर मनी चाहिए? अगर मैं आपको दो लाख रुपए देना चाहूं, अगर बोला मैंने, suppose if I want to pay you two lakh rupees, I give you a choice, आज ले लो या तीन साल बाद ले लो। तो आप क्या पसंद करोगे दोस्तों? व्हाट डू यू थिंक, क्या पसंद करोगे आप, प्रेजेंट मनी या फ्यूचर मनी? ऑफ कोर्स सब लोग बोलेंगे आज दे दो सर, आज दे दो, आज दे दो, क्योंकि आज का पैसा सबको अच्छा लगता है। चार रीजन है दोस्तों उसके, उसी को बोलते हैं relevance of time value of money. पहला रीजन है कि पैसा अगर आज ही दे दिया तो भाई इन्फ्लेशन का झंझट खत्म, क्योंकि समय के साथ साथ सर देखिए आप तीन साल बाद दो लाख दे रहे हो और आज दो लाख दे रहे हो, दोनों दिखने के लिए सेम है सर, बट डिफरेंस है, बट डिफरेंस है सर। क्या डिफरेंस है बेटा? उधर भी दो लाख है, इधर भी दो लाख है, उधर के दो लाख तीन साल बाद के परचेजिंग पावर वाइज कम है, क्योंकि तीन साल बाद के दो लाख में गुड्स एंड सर्विसेज कम आएंगे सर, और आज के दो लाख में गुड्स एंड सर्विसेज ज्यादा आएंगे सर, तो हमको आज ही दे दो। मैं बोलूंगा ऐसा क्यों होगा? Because of inflation. Yes, because of inflation ऐसा होगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आज ही पैसा दे दो दोस्तों, क्योंकि आप बोल रहे हो सर आप दोगे, आप दोगे या नहीं दोगे पता नहीं सर, रिस्क तो है सर। नहीं विश्वास अलग बात है, बट रिस्क तो है ना सर। आप बोल रहे हो आप दोगे दो लाख रुपए, दे दो सर, काम ही खत्म हो जाएगा। तीन साल बाद हम आएंगे आपके पास और बोलेंगे सर दो लाख दे दो, आप बोलोगे कौन तुम भाई, दो लाख बोल रहे हो, दो लाख बोल रहे हो, है ना? तो रिस्क तो होता है भाई, फ्यूचर मनी में रिस्क होता है, प्रेजेंट मनी में रिस्क नहीं होता है, इसलिए किसी को भी प्रेजेंट मनी ज्यादा अच्छा लगेगा। तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि भाई अगर प्रेजेंट में पैसा मिल जाए तो खर्च भी कर सकते हैं सर। कितने सालों से सोचा था एक आईफोन ले लूं तो ले लूंगा सर, इसका मतलब प्रेफरेंस ऑफ प्रेजेंट कंजम्पशन। किसी को भी आज का कंजम्पशन पसंद आता है दोस्तों। Preference of प्रेजेंट कंजम्पशन। आज का कंजम्पशन किसी को भी भारी लगता है। आज जो खर्च करने में आनंद है ना, वो तीन साल बाद वेट करके खरीदने में आनंद नहीं है, मजा नहीं है। आज मिल जाए तो बेहतर है। तो इसीलिए कभी भी पैसा आज चाहिए। एंड सबसे मेन बात, सबसे मेन बात देखिए, शिवम पटेल बोल ही दिए आईपीओ में डाल देंगे सर, आज ही दे दो, इतने अच्छे अच्छे आईपीओ आ रहे हैं सर, टाटा टेक्नोलॉजी तो नहीं मिला सर, डॉम्स भी नहीं मिल रहा है शायद, क्या हो रहा है, इतने अच्छे अच्छे आईपीओ आके चले गए। यस, आईआरईडीए भी नहीं मिला सर, वो तो कहाँ चल रहा है। तो सब जो इतने अच्छे अच्छे आईपीओ है, अगर पैसा होता तो डाल देते, मिल गया तो लक बाय चांस, और अगर मिल जाए तो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी। पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो ना आज, तो फ्यूचर में तीन साल बाद तो ग्रो हो ही जाएगा। और चलो आईपीओ नहीं मिला तो कम से कम शेयर्स खरीद लेंगे, अच्छे शेयर्स खरीदने में तीन साल बाद तो वैल्यू बढ़ेगी। तो इसको बोलते हैं इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी। तो fourth reason, the last reason why you prefer today money is investment opportunity जो है ना, उसको हमें ग्रैब करना है, इसके लिए पैसा आज चाहिए, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी। तो relevance of time value of money, there are four reasons. सबसे पहला रीजन आता है इन्फ्लेशन, दूसरा आता है रिस्क, तीसरा आता है preference of present consumption, last आता है इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी। वेरी गुड। तो ये चार रीजन है दोस्तों जिसकी वजह से हमें कभी भी टाइम वैल्यू ऑफ मनी में आज का पैसा अच्छा लगता है कंपेयर टू फ्यूचर। ठीक है, अब बात करेंगे कि भाई टाइम वैल्यू ऑफ मनी हमारे fm के हद तक क्या इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है। Time value of money TVM, I will write here, इसके आगे टीवीएम यूज करेंगे तो टाइम बच जाएगा, मेहनत भी बच जाएगी। टाइम वैल्यू ऑफ मनी, तो टाइम वैल्यू ऑफ मनी हमारे fm के हद तक क्या मैटर करता है, ध्यान से सुनिए दोस्तों। पैसा तुम्हें इन्वेस्ट करना होता है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में हम क्या देख रहे हैं, इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स। पैसा इन्वेस्ट कर लो, मैक्सिमम रिटर्न मिलेगा, बट जो रिटर्न मिलेंगे वो तो फ्यूचर में मिलेंगे, और पैसा इन्वेस्ट होगा आज। आज के पैसों को फ्यूचर के साथ कैसे कंपेयर करें, फ्यूचर के रिटर्न्स को आज के इन्वेस्टमेंट के साथ कैसे कंपेयर करें। Yes, there comes into picture time value of money, जिसके अंदर दो टेक्निक है। टाइम वैल्यू ऑफ मनी के अंदर दो टेक्निक्स है। The very first technique is called as discounting technique and the other technique is called as compounding technique.
तो पहली टेक्निक का नाम है डिस्काउंटिंग और दूसरी टेक्निक का नाम है कंपाउंडिंग। तो दो टेक्निक्स है जो इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं। Main focus will be on discounting. Compounding तो खैर बाद में सिलेबस में आ जाएगा तब पढ़ लेंगे, बट अभी के लिए तो डिस्काउंटिंग बहुत मैटर करता है। ठीक है, कंपाउंडिंग भी झलक देख लेंगे बट डिस्काउंटिंग को ज्यादा यूज होगा। डिस्काउंटिंग मतलब क्या सर? डिस्काउंटिंग मतलब you are finding present value of future money. Future के रिटर्न्स का आज का वैल्यू निकालना is called as discounting. Suppose आप मेरे पास आए, बोले सर इन्वेस्ट करोगे सर, ये इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है, ये ये रिटर्न्स मिलेंगे सर, फर्स्ट ईयर में इतना, सेकंड ईयर में इतना, थर्ड ईयर में इतना, फोर्थ ईयर में इतना। तो मैं बोलूँगा रुक भाई, पहले ये सब फोर ईयर के रिटर्न्स को मुझे आज के वैल्यू पर लाने दे और तेरे इन्वेस्टमेंट के साथ कंपेयर करने दे। वो जो फ्यूचर में मिल रहा है उसको आज के वैल्यू पर लाने के लिए I will use this technique which is called as discounting technique. तो finding present value PV of future money, इसको बोलते हैं discounting. Finding present value of future money, इसको बोलते हैं डिस्काउंटिंग। तो कंपाउंडिंग क्या होगा सर? फिर इसका एग्जैक्ट अपोजिट होगा। तो क्या होगा sir? Finding future value, yes, of present money. आज के पैसों का फ्यूचर में वैल्यू कितना होगा, वो होता है कंपाउंडिंग। तो कंपाउंडिंग में हम लिख रहे हैं, जैसे डिस्काउंटिंग में लिखा वैसे कंपाउंडिंग में लिख रहे हैं, finding future value FV of present money. तो भाई साहब आज के पैसों का फ्यूचर में कितना वैल्यू होगा इस कंपाउंडिंग। फ्यूचर के रिटर्न्स का पैसों का आज के डेट पे वैल्यू क्या होगा, डिस्काउंटिंग। यस, क्लियर है सर, एकदम सही है। अब डिस्काउंटिंग में क्या करते हैं sir? We use discounting factors. Discounting factors that is PVF R comma N, present value factor, R is rate of interest, N is number of years. We use PVF R comma N and PVAF R comma N. इन दोनों को डिस्काउंटिंग फैक्टर बुलाते हैं, डिस्काउंटिंग फैक्टर बुलाते हैं इन दोनों को। यस, और ये होते हैं हमारे discounting factor, present value factor, present value annuity factor. तो सर जैसे इधर फैक्टर होते हैं उधर भी होते हैं क्या सर कंपाउंडिंग में? यस, कंपाउंडिंग में भी फैक्टर्स होते हैं। तो यहां का फैक्टर्स जो है we use Compounding factors, that is CVF R comma N, compounding value factor, R rate of interest, N number of years, and CVAF R comma N, compounding value annuity factor, compounding value annuity factor. तो ये फैक्टर्स यूज में आएंगे, मगर एज आई टोल्ड यू हम लोग डील करने वाले डिस्काउंटिंग के साथ, मेजरली डिस्काउंटिंग के साथ। तो हम बात करेंगे present value factors, present value annuity factor के बारे में। हम बात करेंगे मेनली डिस्काउंटिंग फैक्टर के बारे में। यस, तो ये लिख लिया आपने। अब इसके बाद डोंट वरी, ये जो सॉफ्ट कॉपी है ये भी शेयर हो जाता है मेरे Telegram चैनल पे। अगर आपका कोई पार्ट लिख कर नहीं हुआ और मैं आगे बढ़ गया तो चिंता करने की जरूरत नहीं है, वो शेयर हो जाता है। यस, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये डिस्काउंटिंग फैक्टर जो आपने बोला सर, पीवीएफ, पीवीएएफ, सर ये क्या है सर? ये ना सर हम लोग मतलब मैथ्स पढ़ते थे ना तब भी नहीं समझता था सर। मैं समझा दूंगा बेटा, टेंशन मत लो, मैं समझा दूंगा, फिर से समझा दूंगा, यही एक्सपेक्टेशन के साथ समझाऊंगा कि आपको नहीं आता। बस मेरी टेक्निक के साथ चलिए, ठीक है? बिल्कुल सर। <clears throat> तो calculation of discounting factors, calculation of discounting factors, sir annuity factors मतलब Mrunal don't worry, I will explain everything, I will explain everything, ठीक है। तो कैलकुलेशन ऑफ डिस्काउंटिंग फैक्टर्स, ये जो डिस्काउंटिंग फैक्टर है ना ऊपर, इनको कैलकुलेट करने के लिए, भले वो कंपाउंडिंग हो या डिस्काउंटिंग हो, उनको कैलकुलेट करने के लिए ना आर और एन दिया रहना चाहिए, आर और एन दिया रहना चाहिए, ठीक है। तो हम बोलेंगे calculation of discounting factor assuming R is equal to 12%, N is equal to 4 years. दो मिनट के लिए लेते, R is equal to 12%, N is equal to 4 years. चलो सही है, डिस्काउंटिंग फैक्टर सीख रहे हैं हम और अज्यूम कर लिया हमने आर जो है वो 12% रहेगा और एन जो है वो 4 इयर्स रहेगा। चलो बढ़िया है। अब हम बात करते हैं सबसे पहला factor, present value factor, PVF R comma N, इसको बुलाते हैं present value factor PVF R comma N, ठीक है। अब ये कैसे निकलता है फैक्टर? सब लोग कैलकुलेटर्स निकालेंगे, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट करने बैठे हो, कैलकुलेटर तो होना चाहिए। कैलकुलेटर निकालो, कैलकुलेटर निकालो सब लोग जल्दी जल्दी फटाफट, और कैलसी पे मेरे साथ कैलकुलेशंस करेंगे।
चलिए, तो यहाँ पर हम बोलेंगे 1 divided by 1.12 is equal to, मैं आपके साथ कर रहा हूं, ये आ गया आपका फर्स्ट ईयर फैक्टर, लिखने की जरूरत नहीं है, इज इक्वल टू प्रेस कीजिए, सेकेंड ईयर फैक्टर आ गया, लिखने की जरूरत नहीं है, इज इक्वल टू प्रेस कीजिए, थर्ड ईयर का फैक्टर आ गया, लिखने की जरूरत नहीं है, इज इक्वल टू प्रेस कीजिएगा, फोर्थ ईयर का फैक्टर आ गया, और ये लिखना पड़ेगा क्योंकि ऊपर है एन फोर इयर्स, तो फोर इयर्स अगर है तो यहां पर आ जाएगा 0.6355, 0.6355, ये फैक्टर आ गया मेरा। I just check again, 1 divide by 1.12, 1 2 3 4, yes 0.6355। क्या आपका आंसर आ गया है? 0.33, 0.6355 आपका आंसर आ गया है क्या? यस, बिल्कुल सही है। कैलसी पे कर रहे होगे तो आंसर तो पक्का आया रहेगा आपका। और अगर ये आपका आंसर आ गया है तो इसका मतलब आपका प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर आ चुका है। क्या आ चुका है सर? प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर है बेटा ये। यस, इसका मीनिंग क्या होता है सर? 0.6355 निकालने तो हमको भी आ गया सर, बट ये मीनिंग क्या होता है इसका? मीनिंग ये होता है बेटा कि 4 साल बाद अगर 1 रुपया है तो उसका आज का वैल्यू ये है। 4 इयर्स आफ्टर दिस टाइम अगर फोर्थ ईयर के एंड में 1 रुपी चाहिए तो आज के डेट में आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा 0.6355। तो हम बोलेंगे, हम डिस्काउंटिंग में वैसे भी फ्यूचर वैल्यू से प्रेजेंट वैल्यू पे आते हैं, finding present value of future money बोल रहे हैं अपन, तो फ्यूचर मनी से हम प्रेजेंट मनी पर आ रहे हैं। तो फ्यूचर का रुपी 1 फोर्थ ईयर में ऑफकोर्स, उसकी आज की वैल्यू 0.6355 है। ओके, तो ऐसे केस में आपका 1 रुपए का आज का वैल्यू 0.6355 है, तो ऑब्वियसली मुझे फ्यूचर में 4 साल बाद 1 रुपया नहीं चाहिए, मुझे 2 लाख रुपीस चाहिए। कितना? 2 लाख। तो मैं बोलूंगा 2 लाख के लिए कितना? अगर 1 रुपया चाहिए था 4 साल बाद तो तुम बोल रहे हो 0.6355 इन्वेस्ट कर लो, मुझे 1 रुपया नहीं चाहिए, मुझे 2 लाख रुपए चाहिए। अब आप बताओ कि 4 साल बाद 2 लाख चाहिए तो आज कितना इन्वेस्ट करूं? तो बहुत सिंपल है सर, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, आपका आंसर आ जाएगा सर। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते दोस्तों, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते तो आंसर आ जाएगा। तो देखते आंसर क्या आएगा। पेन कहां चला गया? Okay, just one second guys, I just take the pen.
तो जोश जोश में पेन ही खो गया था। तो अब बताएंगे आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर कर, therefore present value is equal to, आप क्या कर रहे हो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हो, 2 लाख इंटू 0.6355 कर रहे हो, इससे आपका आंसर कितना आएगा, 2 लाख इंटू 0.6355, 1,27,100, 1,27,100। ये आपका प्रेजेंट वैल्यू आ गया। प्रेजेंट वैल्यू का आंसर इंपॉर्टेंट नहीं था, आप देखो स्क्रीन पर आपने क्या कर दिया, टाइम वैल्यू ऑफ मनी का फॉर्मूला निकाल लिया दोस्तों आपने। अगर फ्यूचर में एक बार 2 लाख चाहिए तो आज आपने one twenty seven one hundred invest करना है। यस सर, इन्वेस्ट तो करना है। चलो क्रॉस चेक करके देख लो, one twenty seven one hundred आपकी कैलसी पर है, ले लो one twenty seven one hundred ले लो और उसमें प्लस करो 12%, एक साल खत्म, प्लस करो 12%, 2 साल खत्म, प्लस करो 12%, 3 साल खत्म, प्लस करो 12%, 4 साल खत्म, और मेरे कैलसी पर आंसर आ रहा है लगभग 2 लाख। कितना आंसर आ रहा है? लगभग 2 लाख का आंसर आ रहा है। यस, 199994। 6 रुपया कम क्यों आया सर? क्योंकि तुमने यहाँ पर राउंड ऑफ किया है, राउंड ऑफ किया इसलिए 6 रुपया कम आया, अदरवाइज तो वो भी मैच हो सकता था। तो गाइज इसका मतलब बहुत सिंपल है गाइज, ये जो भी आपने निकाला ये आपका प्रेजेंट वैल्यू है। इन्वेस्टमेंट जो करना होता है ना, हम, हमें जो फैमिली में आके बोलते हैं कुछ लोग कंसल्टेंट, जिनको हम, अ, एल आई सी एजेंट्स वगैरह बोलते हैं, ये लोग आके हमको स्कीम्स बेचते हैं कि इतना इन्वेस्ट कर लो फ्यूचर में ये मिलेगा, इतना इन्वेस्ट कर लो फ्यूचर में ये मिलेगा। तो भाई आज से फैमिली के कंसल्टेंट तुम, आज से आपके इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंट तुम हो फैमिली के। फैमिली को बोलो कि हमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी देखना होगा। फैमिली को बोलो कि फ्यूचर के रिटर्न्स को प्रेजेंट वैल्यू पर लाकर आज के इन्वेस्टमेंट के साथ कंपेयर करना होगा। अगर कोई इन्वेस्टमेंट आपको बेच रहा है कि भाई 4 साल बाद 2 लाख रुपए चाहिए, तो आज ना एक काम कर लो, 1,50,000 इन्वेस्ट कर लो सर, फ्यूचर में ना 4 साल बाद 2 लाख मिल, मिल जाएगा सर आपको। तो आप इन्वेस्टमेंट मत करना, क्योंकि उसकी रियल वैल्यू 127 है, 1,27,100 उसकी रियल वैल्यू है, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट 12% है तो। समझ गए? उस वो सामने वाला पर्सन आपको क्या बोल रहा है, 2 लाख इन्वेस्टमेंट रिटर्न चाहिए तो 150 इन्वेस्टमेंट कर दो। आपको लगता है ठीक है यार 50,000 का प्रॉफिट 4 सालों में ठीक है, बट ऐसा नहीं होता है दोस्तों। उसको इस तरीके से कैलकुलेट करके प्रेजेंट वैल्यू पे लाकर आज के इन्वेस्टमेंट के साथ कंपेयर करना होता है। हाँ, अगर ये इन्वेस्टमेंट वो बोल रहा है कि 1,10,000 में अवेलेबल है, जिसका रियल वर्थ कितना था 1,27,100, वो इन्वेस्टमेंट वाला बोल रहा है कि 1,10,000 ही भरो और 4 साल बाद मिलेंगे 2 लाख, तो भाई इन्वेस्टमेंट कर दो, क्योंकि आपकी रियल वैल्यू ज्यादा है और वो इन्वेस्टमेंट कम मांग रहा है। कम मांग रहा है मतलब सस्ते में मिल रहा है, ले लो। 1,50,000 मांग रहा है, ज्यादा में मांग रहा है मतलब महंगा मिल रहा है, मत लो। Very simple logic, very very simple logic. Yes, तो ये दोस्तों हमारा <clears throat> टाइम वैल्यू ऑफ मनी का पहला फॉर्मूला आ गया।
Therefore present value is equal to what is 2 lakh future value, what is 0.6355 called? 0.6355 is called as present value factor, PVF R comma N। तो ये बन गया आपका पहला formula time value of money का। Yes sir, capital budgeting and dividend decisions and working capital का टाइम क्या रहेगा? सेम रहेगा बेटा, सेम टाइम रहेगा, बस सिक्वेंशियली चलते जाएंगे हम लोग। टाइम वैल्यू ऑफ मनी जो है, इसके बाद लेवरेज आएगा, लेवरेज के बाद कैपिटल स्ट्रक्चर आएगा, कैपिटल स्ट्रक्चर के बाद कॉस्ट ऑफ कैपिटल आएगा। यस, तो ये मिल गया मुझे पहला फॉर्मूला मेरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट का first formula time value of money का। इस तरीके से फॉर्मूले डिराइव होते हैं, फॉर्मूले हम लोग रट्टा नहीं मारते हैं। Remember my sentence, nothing is magical, everything is logical. And पूरी बैच में आपको इस तरीके से लॉजिकली बना के बताऊंगा। टाइम वैल्यू ऑफ मनी का पहला फॉर्मूला, सर ये तो समझ गया सर, फॉर्मूला भी समझ गया सर, ये क्यों किया सर, ऐसा क्यों किया, ये क्या था sir, one why one divided by sir. अरे बेटा जो हमने फाउंडेशन में पढ़ा था ना, present value is equal to future value divided by one plus R raise to N, मैं वही करा रहा था आपको, कैलसी के शॉर्टकट पे करा रहा था, कैलकुलेटर के शॉर्टकट पर मैं करा रहा था आपको। इस टाइप के एमसीक्यूज भी आपको आ सकते हैं। After 4 years we are getting four lakh, two lakh rupees, what is today's value if the rate of interest is 12%? So answer will be 1,27,100। तो गाइज मैं आपको बोल रहा हूँ, ये फाउंडेशन वाली चीज जो है, जो आपने पढ़ी है, यही सेम चीज मैं आपको कैलकुलेटर पे करा रहा हूँ। फ्यूचर वैल्यू देखिए, मैंने फ्यूचर वैल्यू कितना लिया, 1 रुपी लिया, तो देखो यहां पर आना चाहिए 1 रुपी, और divided by 1 plus R, R क्या है, 12% है ना, तो इसलिए 1 प्लस पॉइंट वन टू, पॉइंट वन टू मतलब 12% ना, तो 1.12 हो जाएगा। 1 प्लस आर मतलब 0.12, तो इसलिए 1.12 हो गया। एंड रेस टू 4 कर रहे हैं हम लोग, वही तो कर रहे हैं, is equal to is equal to is equal to is equal to, मतलब वो रेस टू 4 हो रहा है। यस, तो उससे हमें 1 रुपए की आज की वैल्यू मिली विच इज 0.6355। यस, कैलसी ले लो एक बार, कैलसी ले लो, 0.6355 प्लस 12% करो, प्लस 12% करो, प्लस 12% करो, प्लस 12%, चार बार करो, आपके कैलसी पर बराबर 0.9999 समथिंग आएगा, मतलब वो 1 रुपी आया। यस, एवरीथिंग क्रॉस चेक होता है, हर चीज का कनेक्शन मिलता है। यस माय डियर फ्रेंड्स, तो ये था आपका first formula present value factor निकालने का तरीका भी मैंने आपको बताया और उससे फॉर्मूला भी आता है, मैंने वो आपको बताया। अब बात करते हैं दोस्तों प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर के बारे में।
PVAF के बारे में, R comma N, PVAF present value annuity factor. But ये फैक्टर पर जाने के पहले आपको वर्ड पता होना चाहिए एन्युटी का मीनिंग क्या होता है। एन्युटी का मीनिंग होता है दोस्तों, एन्युटी का मीनिंग क्या होता है, एन्युटी का मीनिंग क्या होता है दोस्तों, <clears throat> अगर आपको सीरीज ऑफ कैश फ्लो मिल रहे है, definite sum of money after definite interval of time, उसको बोलते हैं annuity. For example first year में 1 लाख, सेकंड ईयर में 1 लाख, थर्ड ईयर में 1 lakh. Yes, this is an example of annuity. Same amount same period of time के बाद अगर मिल रहा है तो उसे बोलते हैं annuity. Yes, Yash Shrivas sir took your exam oriented batch for November 23. It was really helpful and could score exemption. Wow, Yash, so proud of you, so proud of you. तो हम लोग एग्जाम ओरिएंटेड बैच पढ़ रहे हैं यहाँ पर, और यहाँ पर हमारे एग्जाम ओरिएंटेड के स्टूडेंट्स आके बोल रहे हैं कि उनका एक्सपीरियंस पिछले एग्जाम ओरिएंटेड के साथ कैसा था। Super Yash, good to hear that compliment, thank you for motivating. And इस बैच को भी हम ऐसे ही पढ़ाएँगे, बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाएँगे। चलिए, तो यहाँ पर प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर मतलब क्या होता है, सीरीज ऑफ अमाउंट अगर आपको मिल रहे हैं, एक अमाउंट नहीं है, फ्यूचर में एक बार नहीं है, जैसे ऊपर था ना फ्यूचर में एक बार 2 लाख, यहाँ पर ऐसा नहीं है, हर साल 2-2 लाख है सपोज। तो इस केस में हम यूज करते हैं प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर को। कैसे निकाला जाएगा, सेम आर और एन रखेंगे और सॉल्व करेंगे। 1 divided by 1.12, okay, is equal to करेंगे, जो भी आंसर आएगा मेमोरी प्लस दबाइए, इज इक्वल टू करिए सेकंड ईयर का आंसर आएगा मेमोरी प्लस दबाइए, इज इक्वल टू करिए जो भी आंसर आया थर्ड ईयर का मेमोरी प्लस दबाइए, इज इक्वल टू कीजिए फोर्थ ईयर का आंसर आएगा उसको भी मेमोरी प्लस दबाइए, और लास्ट में फिर M R C memory recall कीजिए। 1 divided by 1.12, 1 is equal to m plus 2 is equal to m plus 3 is equal to m plus 4 is equal to m plus MRC 3.037, 3.037, ये आपका आंसर आता है, ये आपका आंसर आता है। This is your PVAF factor. और इसको वेरी दूसरा तरीके से भी निकाल सकते हैं आप। अगर आपके कैलकुलेटर पर जीटी ये बटन है तो आप एक शॉर्टकट भी यूज कर सकते हो, ग्रैंड टोटल वाला बटन होना चाहिए, उस वक्त आप यूज करोगे 1 divided by 1.12 is equal to is equal to is equal to is equal to 4 बार, और फिर जीटी दबा दीजिए, आपको वही फैक्टर आपके कैलसी पर मिलेगा zero point three, Three point zero three seven, three point zero three seven ये आपको वहां पर मिलेगा। Yes, very good, very good. तो ये मिल गया आपको आपका present value annuity factor. Sir इसका मीनिंग क्या रहेगा सर? जैसे इसका मीनिंग आपने समझाया सर, इसका मीनिंग क्या रहेगा सर? इसका मीनिंग ये बेटा कि अगर तुझे फर्स्ट ईयर में वन लाख चाहिए, वन रुपी चाहिए, सेकेंड ईयर में वन रुपी चाहिए, थर्ड ईयर के एंड में भी वन रुपी चाहिए और फोर्थ ईयर के एंड में भी वन रुपी चाहिए, मतलब ही वन रुपी पर एनम चाहिए, तो आज तुम्हें इन्वेस्ट करना पड़ेगा थ्री रुपीज थ्री पैसे। यस, ये जो भी आपके कैलसी पर दिख रहा है इतना आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा बारह परसेंट के रेट पे, तो आपको एवरी ईयर जो है वो वन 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 रुपी मिलेगा। क्रॉस चेक भी होता है दोस्तों, शांति से जो मैं बोल रहा हूं वो कीजिए। आपके कैलसी पर three point zero three seven three four nine जो भी फिगर था वो है, ले लीजिए वो फिगर और फिर प्लस कीजिए ट्वेल्व परसेंट, एक साल खत्म हो गया, माइनस कीजिए one rupee is equal to दबाइए। क्यों सर माइनस क्यों कर रहे वन रुपी? बिकॉज विड्रॉ किया ना वन रुपी। अब सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट ट्वेल्व परसेंट ले लीजिए, प्लस ट्वेल्व परसेंट, माइनस कर लीजिएगा one rupee is equal to दबाइए, बिकॉज सेकेंड ईयर में भी वन रुपी विड्रॉ किया, प्लस कीजिए ट्वेल्व परसेंट थर्ड ईयर का इंटरेस्ट, माइनस कीजिए वन रुपी थर्ड ईयर का विड्रॉल, यस, और फिर लास्ट ईयर है फोर्थ ईयर, प्लस कीजिए ट्वेल्व परसेंट, माइनस कीजिए वन रुपी, आपके कैलसी पर जीरो आ गया। इसका मतलब ही बहुत सिंपल है, थ्री पॉइंट जीरो थ्री इन्वेस्ट किया, फर्स्ट ईयर में इंटरेस्ट मिला बारह परसेंट, माइनस वन रुपी किया, सेकंड ईयर में इंटरेस्ट मिला बारह परसेंट, माइनस वन रुपी किया, थर्ड ईयर में इंटरेस्ट मिला बारह परसेंट, माइनस वन रुपी किया, और फोर्थ ईयर में इंटरेस्ट मिला बारह परसेंट, माइनस वन रुपी करने के बाद आपके स्क्रीन पर कुछ नहीं बचा। इसका मतलब ये हुआ ना दोस्तों कि जो हमने इन्वेस्टमेंट किया था उसमें अगले चार साल वन वन रुपी आ गए, अगले चार साल वन वन रुपी आ गए। यस, तो गाइज ये है आपका क्रॉस चेक, क्रॉस वेरिफिकेशन। और इसको हम लोग कैसे लिखेंगे? अभी भी हम लोग फ्यूचर से प्रेजेंट पर ही जा रहे हैं। यस सर, बिकॉज डिस्काउंटिंग है ये, अभी भी हम फ्यूचर से प्रेजेंट पर ही आ रहे हैं, बट फ्यूचर में एवरी ईयर अमाउंट है तो उसको हम फ्यूचर वैल्यू बोलने से अच्छा एन्युटी बोलेंगे। No doubt it is future value, but it is every year same amount, so better to call it as annuity. तो चलो सर एन्युटी बुला लेंगे इसको। वन रुपी पर एनम, चार सालों के लिए one rupee per annum. Today's value is three point zero three seven, today's value is three point zero three seven. So अगर वन वन रुपी पर एनम चाहिए तो उसकी आज की वैल्यू कितनी है? थ्री पॉइंट जीरो थ्री सेवन है। तो फिर ऐसे केस में रुपी अगर मुझे लेट से टू लाख चाहिए पर एनम, एन्युटी समझ गए आपको, पर एनम होता है, तो फिर आज कितना इन्वेस्ट करूं? टू लाख पर एनम चाहिए सर। पर एनम मतलब क्या चाहिए सर? फर्स्ट ईयर के एंड में भी चाहिए, सेकंड ईयर के एंड में भी चाहिए, थर्ड के भी चाहिए और फोर्थ के भी चाहिए। So in that case how much I should invest today? तो सर ये भी तो सिंपल क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ही होगा सर। यस, इसको भी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। Therefore present value is equal to two lakhs into three point zero three seven. तो कीजिए जरा कैलसी पर, Three point zero three seven into two lakh, आपका आंसर आता है six lakh seven thousand four hundred. आपका आंसर आता है six lakh seven thousand four hundred my dear friends. Yes sir, six lakh seven thousand four hundred आ गया सर। इसका मतलब क्या हुआ सर, आज इतना इन्वेस्ट कर, तुझे every year one two two lakh rupees मिलेगा। कितना? टू टू लाख। कितने सालों तक सर? चार सालों तक। सर वो तो एट लाख होता है। यस, तुमने तो इन्वेस्टमेंट छह लाख सात हजार किया है, इन्वेस्टमेंट तो इतना ही कर रहे हो, रिटर्न्स तो आपको एट लाख मिल रहे हैं। यस, ऊपर का जो है वो इंटरेस्ट है, ऊपर का जो है वो इंटरेस्ट है। सर इसको भी क्रॉस वेरीफाई कराना सर, सच में मिलता है क्या सर? यकीन नहीं हो रहा है सर। हो जाएगा, कैल्सी ले लीजिए, कैल्सी ले लीजिए और टाइप कीजिए six lakh seven thousand four hundred plus कीजिए ट्वेल्व परसेंट माइनस कीजिए टू लाख, प्लस किया टू ट्वेल्व परसेंट माइनस किया two lakh, four lakh eighty thousand something आया। प्लस करो ट्वेल्व परसेंट, फर्स्ट ईयर खत्म हो गया था, सेकंड ईयर का इंटरेस्ट लिया, माइनस करो टू लाख, सेकंड ईयर खत्म हुआ, three lakh thirty seven thousand something balance आया। प्लस ट्वेल्व परसेंट कीजिए थर्ड ईयर का इंटरेस्ट, माइनस कीजिए थर्ड ईयर का विड्रॉल टू लाख, अब आया one lakh seventy eight thousand something, ये थर्ड ईयर एंड हो चुका है। फोर्थ ईयर में प्लस ट्वेल्व परसेंट कीजिए, माइनस टू लाख कीजिए, आपके कैल्सी पे वन जीरो नाइन आ रहा है समथिंग, और वो वन जीरो नाइन का जो डिफरेंस है वो राउंड ऑफ की वजह से, वो राउंड ऑफ की वजह से my dear friends. Yes yes sir, understanding everything sir, बिल्कुल सही है। तो ऐसे केस में दोस्तों आपका फॉर्मूला बन जाएगा present value is equal to two lakh, क्या था? Future value sir, future value नहीं बोलते उसको, क्या बोलते हैं? Annuity. Every year same amount है उसको बुलाते हैं annuity. Annuity into what is three point zero three seven? Three point zero three seven is present value annuity factor, present value annuity factor R comma N. Yes, so this is your logic, this is your logic my dear friends. Yes, जबरदस्त सर, जबरदस्त। ये भी फॉर्मूला आ गया sir time value of money का। सर ये फॉर्मूले ना सर पहले मैजिकल लगते थे सर, अब भी तो लॉजिकल लग रहे हैं, सब समझ रहा है सर। ये एक्सपेक्टेशंस के साथ मैं इतना डिटेल में समझा रहा हूं दोस्तों, ताकि घर जाकर आप ये चीज फॉर्मूला बुक में अपडेट करोगे। सर फॉर्मूला बुक क्या होता है सर? ये बैच का आपको एक टेक्निक यूज करना है। एवरी डे इस बैच में जितने भी फॉर्मूले हमने डिराइव किए हैं, डिस्कस किए हैं, इंटरप्रेट किए हैं, वो सभी को आप घर जाओगे और विदाउट देखे फॉर्मूला बुक में अपडेट करोगे। घर पर आप सोने से पहले वो भी सर, तो फिर एक बार रिवाइज करके लिखे क्या सर? क्लास के बाद रिवाइज करना है कर लो, जस्ट लिखने के पहले रिवाइज नहीं करना है और विदाउट देखे लिखना है। सर फिर तो गलत भी आ सकता है सर, बिल्कुल सही है। एट द एंड फिर चेक करेंगे ना, बुक सामने रखेंगे, मेन बुक ओपन करेंगे और चेक करेंगे बराबर लिखा है क्या। जो फॉर्मूला तुमने गलत लिखा उसको स्टार मार्क करना है, और स्टार मार्क किए हुए फॉर्मूलेज आपके वीकनेस है, आपको पक्का करना है, रिविजन बार बार करना है। फॉर्मूला बुक एक छोटी सी बुक होनी चाहिए, डायरी साइज की, और उसमें फॉर्मूलेज लिखने चाहिए। एग्जाम में नहीं ले जाना है आपको, एग्जाम में ले जाने के लिए छोटी बुक नहीं बोल रहा हूँ, बुक में बुक अगर छोटी रहेगी, पतली रहेगी, तो आप उसे कहीं पर भी कैरी कर सकते हो और किसी के लिए भी वेट कर रहे हो, अगर आप कोई टाइम वेस्ट हो रहा है आपका, तो आप बस वो फॉर्मूला बुक ओपन कीजिए और फॉर्मूला रिवाइज कीजिए। यस, इस तरीके से आपके fm के फॉर्मूले सब एक जगह आ जाएंगे और इसका बेनिफिट आपको एग्जाम के एक दिन पहले भी होगा। एग्जाम के एक दिन पहले आपके पास सभी फॉर्मूले हैंडी रहेंगे और वो भी हैंड रिटर्न रहेंगे। तो हैंड रिटर्न चीजें पढ़ने में और रिवाइज करने में और मजा आता है, जल्दी रिवाइज हो जाता है। तो guys update your formula book. You have two formulas अभी तक के, एक था present value is equal to future value into PVF, ये वाला फ्यूचर वैल्यू इनटू पीवीएफ, और दूसरा था एन्युटी वाला जिसका फॉर्मूला है present value is equal to annuity into PVAF R comma N. तो ये दो फॉर्मूलेज हमने डिराइव किए अच्छे से, एकदम अच्छे से लिखे। यस सर, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो अब ये दो फॉर्मूलेज के बेसिस पर मैं आपको बता देता हूं डिस्काउंटिंग में क्या-क्या होने वाला है। आपके नोट्स है यहाँ पर, आपके नोट्स में टाइम वैल्यू ऑफ मनी आपको सबसे लास्ट में दिखेगा। आपके नोट्स में टाइम वैल्यू ऑफ मनी जो है वो आपको चैप्टर के लास्ट में दिखेगा। यस, यहां पर, यहां पर आपको डिस्काउंटिंग का एक टेबल दिखेगा और उस टेबल के नीचे पूरी जगह छोड़िए। तो आपको ये टेबल के नीचे क्या करना होगा, ये जो भी हम डिस्कस कर रहे हैं वो अच्छे से फॉर्मूले यहां पर लिखने हैं। ओके, तो चलिए लिखते हैं ये फॉर्मूले यहां पर। सिंगल कैश फ्लो रहेगा, सिंगल मतलब फ्यूचर में एक ही बार है, दो लाख एक ही बार था, चार साल बाद फ्यूचर में एक ही बार था, ऑब्वियसली वो सिंगल कैश फ्लो बन गया। तो फिर उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालने के लिए future value into PVF R comma N किया, तो ये फॉर्मूला बन जाता है आपका सिंगल कैश फ्लो के लिए। डिस्काउंटिंग में सिंगल कैश फ्लो अगर रहेगा, मतलब फ्यूचर में एक बार कैश फ्लो है और तुम उसकी आज की वैल्यू निकाल रहे हो, तो फिर ये फॉर्मूला यूज कर कर निकालोगे, future value into PVF R comma N. Now friends, इसके बाद अगर मल्टीपल कैश फ्लो रहेगा तो क्या होगा? What is multiple cash flow sir? Multiple cash flow meaning what? Multiple cash flow का मीनिंग बहुत सिंपल है दोस्तों।
First year 1 lakh, second year 2 lakh, third year 2 lakh fifty, fourth year 4 lakh. मतलब एवरी ईयर मिल रहा है बट अमाउंट सेम नहीं है। तो अब क्या करें? तो अब हम उसे बोलते हैं मल्टीपल कैश फ्लो, बिकॉज वो सिंगल अमाउंट नहीं है तो उसे सिंगल कैश फ्लो नहीं बोल सकते, एवरी ईयर सेम नहीं है तो उसे एन्युटी नहीं बोल सकते। तो बोले तो क्या? यस, तो उसे बोलना चाहिए मल्टीपल कैश फ्लो। और अगर मल्टीपल कैश फ्लो है तो हम लोग एक सिस्टमेटिक टेबुलर फॉर्मेट में उसको सॉल्व करना चाहिए, टेबुलर फॉर्मेट में उसको सॉल्व करना चाहिए। वो फॉर्मेट क्या है देख लो। आपके मल्टीपल कैश फ्लो के लिए मैं यहां पर लिखा के दूंगा, मल्टीपल कैश फ्लो के लिए year, cash flow, discounting factor at 15%, suppose 15% rate, rate change हो सकता है ना of course, and DCF. What is DCF sir? Discounted cash flow. What is DF sir? Discounting factor. Syllabus में बहुत बार यूज होने वाला है, नथिंग टू वरी, ठीक है। अगर अभी नहीं समझा भी होगा तो ऑब्वियसली सिलेबस में बार बार यूज होगा, याद हो जाएगा, nothing to worry. What is DF? Discounting factor. What is DCF? Discounted cash flow. तो ये होते हैं एक्चुअली प्रेजेंट वैल्यू। ये जो कैश फ्लोज है ये first year, second year, third year, 3 साल के लिए ले रहा हूं मैं। तो सपोज, uh, 2000, 3000, 5000। अब अमाउंट तो सेम नहीं है, फर्स्ट ईयर में 2000 है, सेकंड ईयर में 3 है और थर्ड ईयर में 5000 है, अमाउंट तो सेम नहीं है। तो ये बन गए फ्यूचर वैल्यू, जो कि एक बार नहीं है बार बार है, इसलिए मल्टीपल कैश फ्लो। तो इसको हम क्या करेंगे, डिस्काउंटिंग फैक्टर मतलब प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे to arrive at present value, ठीक है। तो फ्यूचर के कैश फ्लोस को हम लोग फ्यूचर के कैश फ्लो को फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा। बस सेम फॉर्मूला नीचे यूज हो रहा है, सिर्फ टेबुलर फॉर्मेट में यूज हो रहा है। चलिए कैलकुलेट करते देखते हैं। 1 डिवाइडेड बाय 1.15 लेना पड़ेगा 15% इसलिए, yes, is equal to first year factor is 0.3 decimal factor लिखते हैं, 0.870 बोलना पड़ेगा, 3 डेसिमल के एंगल से प्रॉपर राउंड ऑफ करो। सेकेंड ईयर में 0.756 बोलना पड़ेगा और थर्ड ईयर में 0.658 बोलना पड़ेगा। तो ये आ गए आपके फैक्टर्स। इन फैक्टर को कैश फ्लो के साथ मल्टीप्लाई कीजिए, प्रेजेंट वैल्यू आएगा। तो 2000 इंटू 0.87 करोगे, 0.756 इंटू 3000 करोगे, and point six five eight into five thousand करोगे तो ये तीनों आपके आंसर्स आ गए। ये तीनों आंसर्स जो आए हैं इनका टोटल लेना है आपको। आपका टोटल आता है सेवन टू नाइन एट। आपका टोटल आ गया seven two nine eight. What is the meaning of seven two nine eight my dear friends? What is the meaning of seven two nine eight my dear friends? It simply means that अगर आज तुमने सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड नाइनटी एट इन्वेस्ट किया एट द रेट ऑफ फिफ्टीन परसेंट, तो फर्स्ट ईयर के एंड में टू थाउजेंड मिलेगा, सेकेंड ईयर के एंड में थ्री थाउजेंड मिलेगा, थर्ड ईयर के एंड में फाइव थाउजेंड मिलेगा। दैट्स इट। उसके बाद क्या होगा सर? अकाउंट खत्म हो जाएगा, बैलेंस ही खत्म हो जाएगा। यस, तो this is total present value. इसका मतलब सर बहुत सिंपल है सर, फ्यूचर में दस हजार चाहिए तो आज इतना इन्वेस्ट कर लो। यस बिल्कुल सही है, बट उसे ऐसा नहीं बोलते। दस हजार मतलब दो प्लस तीन प्लस पांच, बट वो तीनों अमाउंट्स अलग अलग ईयर्स में है, तो इसको दस हजार बुलाना टेक्निकली गलत हो जाएगा, बट अपनी लेमन भाषा में बिल्कुल सही बोला आपने। फ्यूचर में अगर दस हजार चाहिए first year, second year, third year में इस तरीके से टू थाउजेंड, थ्री थाउजेंड, फाइव थाउजेंड के तरीके से, तो आज इन्वेस्ट करना होगा सेवन टू नाइन एट। सर ज्यादा कैसे मिल रहा है? इंटरेस्ट है वो, ऑफकोर्स इंटरेस्ट है वो। यस, तो ये हो गया आपका मल्टीपल कैश फ्लो। अब बात करेंगे फाइनाइट एन्युटी के बारे में। तो जो अभी ऊपर हमने फॉर्मूला देखा था, ये वाला, ये वाला फाइनाइट एन्युटी का ही तो फॉर्मूला था आपका। यहां पर जो एन्युटी था ये फोर इयर्स के लिए था, तो ये फाइनाइट ही तो हुआ। तो फाइनाइट एन्युटी का यही सेम फॉर्मूला आपको लिखना होगा फाइनाइट के केस में। तो एन्युटी दो टाइप की होती है दोस्तों। सबसे पहला एन्युटी आप फाइनाइट वाला लोगे, जिसका फॉर्मूला रहेगा present value is equal to annuity into P V A F R comma N. Sir ये एन्युटी क्या होता है सर? एवरी ईयर जो सेम अमाउंट मिलता है उसको एक बार यहां पर लिखते हैं आप, उसको बोलते हैं एन्युटी। वो पीवीएफ क्या होता है सर? वो one divide by one point one two is equal to M plus is equal to M plus चार बार करके एमआरसी दबाया था, वो आया था, वो था पीवीएफ। तो एन्युटी को अगर पीवीएफ से मल्टीप्लाई करोगे तो प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा। यस माय डियर फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आपका फाइनाइट एन्युटी का फॉर्मूला आता है। What about infinite sir? What about infinite sir? Infinite में नेवर एंडिंग एन्युटी है वो। नेवर एंडिंग एन्युटी का एग्जांपल दे सकते हो क्या sir? Yes, if I tell you that you are going to receive every year two two thousand for infinite years, and now I am asking you what is today's value, what is today's value, तो उस केस में उसको बोलते हैं constant annuity, with constant annuity बोलते हैं उसको। और उसका फॉर्मूला है Present value is equal to A divided by R. What is A divided by R sir? Annuity divided by rate of interest. Sir कहां से आया ये फॉर्मूला सर? ये फॉर्मूला कहां से आया बेटा? इंटरेस्ट के फॉर्मूले से आया। इंटरेस्ट का फॉर्मूला याद कर। How do you calculate interest sir? Interest is equal to principal amount into rate of interest. Interest is equal to principal amount into rate of interest. Yes, तो every year interest is same. Suppose दो मिनट के लिए सोचते दस हजार का प्रिंसिपल है, टेन परसेंट का रेट है, तो एवरी ईयर का इंटरेस्ट कितना आएगा? वन थाउजेंड आएगा सर। यस, एवरी ईयर का अमाउंट सेम आएगा क्या? यस सर, एवरी ईयर का अमाउंट इंटरेस्ट का जो है वो one one thousand, one one thousand same ही तो आएगा सर। तो अगर वो one thousand every year same आने वाला है, एवरी ईयर सेम आने वाला है, तो उसे एन्युटी बुला रहा हूं मैं, इस वन थाउजेंड को बुला रहा हूं एन्युटी। और जो तुम दस हजार इन्वेस्ट कर रहे थे, प्रिंसिपल अमाउंट जिसको तुम बुला रहे थे, वो तुम कब इन्वेस्टमेंट करोगे? आज करोगे। तो अगर वो तुम आज करोगे तो वो प्रेजेंट वैल्यू हो गया। यस सर, ये तो प्रेजेंट वैल्यू ही है। और into R rate of interest, yes sir ये भी सही है। एन्युटी इज इक्वल टू मतलब every year same amount, interest is equal to present value मतलब principal amount of today into rate of interest. Yes, तो इसी को मॉडिफाई करके present value is equal to बना सकते हैं ना। तो ये इनटू आर उधर जाके डिवाइडेड बाय हो जाएगा और आपका फॉर्मूला बन जाएगा, जैसे यहां पर स्क्रीन पर दिख रहा है, present value is equal to A by R. Infinite annuity का आज का फॉर्मूला है दोस्तों, PV is equal to A by R. Very good sir, brilliant sir, एक नंबर समझ रहा है sir, great great great, amazing. ऐसे ही समझना चाहिए आपको भी। और इसके आगे अब विद ग्रोथ के अंदर क्या होता है? विद ग्रोथ के अंदर दोस्तों आपका जो एन्युटी है वो कांस्टेंट रेट से ग्रो होता है। क्या होता है? कांस्टेंट रेट से वो ग्रो होता है। अगर वो कांस्टेंट रेट से ग्रो हो रहा है ना दोस्तों, तो फिर ऐसे केस में आप सोच रहे होंगे ग्रोथ कहीं तो ऐड करना है। ग्रोथ ऐड नहीं करना है, डिडक्ट करना है। कैसे डिडक्ट करेंगे सर, किस पे से डिडक्ट करेंगे? देख लीजिए फॉर्मूला। आपका फॉर्मूला है यहां पर कांस्टेंट विद ग्रोथ क्या होता है सर, वो एक बार फिर से बताइए। विद ग्रोथ का मतलब है अगर suppose for example every year one one thousand के जगह अपन ने बोला let us say one thousand with three percent growth, तो obviously next year will be one thousand plus three percent, one zero three zero. Next year उसके plus three percent one zero six one, plus three percent उसके अगले साल one zero nine three, plus three percent उसके अगले साल वन वन टू फाइव। इस तरीके से आपका एवरी ईयर का जो अमाउंट है वो कांस्टेंट रेट से ग्रो होता है, उसको बोलते हैं with growth rate. Sir rate of growth change हो सकता है क्या? नहीं, इधर रेट ऑफ ग्रोथ जो है वो हम कांस्टेंट अज्यूम कर रहे हैं।
इधर जो रेट ऑफ ग्रोथ अज्यूम कर रहे हैं वो कांस्टेंट अज्यूम कर रहे हैं हम लोग, ठीक है सर, डन। तो फिर ऐसे केस में फॉर्मूला बनेगा A upon R minus G, R minus G, A upon R minus G. Sir इसका लॉजिक क्या है sir? A upon R minus G, मुझे लगा विद ग्रोथ है तो ग्रोथ ऐड करना चाहिए। यस दोस्तों, ग्रोथ ऐड ही होगा, जो आपको अमाउंट मिलेंगे उसमें ऐड होगा। कैसे होगा देखिए, आप बोल रहे हो कि आपको ग्रोथ चाहिए, तो बैंक के आप दामाद थोड़ा ना हो आपको ग्रोथ देने के लिए। बैंक बोलेगा भाई ग्रोथ तुझे चाहिए, एक काम कर, मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट अगर रहेगा तो तू सात परसेंट अज्यूम कर ले, तू सात परसेंट अज्यूम करके इन्वेस्ट कर, हम तेरे को दस देते रहेंगे, मतलब तेरे को तीन परसेंट ग्रोथ मिलेगा। अपन बोलेंगे यस ये तो सही है यार, तुम दस दे रहे हो, मैं सोच रहा हूँ सात ही दे रहे हैं, तो फिर मैं ये सोचकर इन्वेस्ट कर दूं उतना अमाउंट, तो हर साल मुझे थ्री थ्री परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा, मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से एक्स्ट्रा मिलेगा, उसको बोल रहा हूं मैं ग्रोथ। तो यहां पर भी वही हो रहा है दोस्तों, इफेक्टिवली डिनोमिनेटर में A upon R minus G के अंदर आर को हम ग्रोथ जितना कम कर रहे हैं, सपोज ग्रोथ थ्री परसेंट है और आर दस परसेंट है, तो मैं डिनोमिनेटर में क्या कर रहा हूं, टेन माइनस थ्री, सेवन ही कंसिडर कर कर इन्वेस्टमेंट अमाउंट निकाल रहा हूं, मतलब प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहा हूं, और उतना अमाउंट मैं जाके इन्वेस्ट कर दूंगा, फर्स्ट ईयर में मुझे कितना मिलेगा, दस परसेंट सर, मगर मैंने तो सात ही परसेंट सोचा था ना, तो मुझे ग्रोथ ऑफ थ्री परसेंट मिला ना। यस, ऐसा कब तक होगा सर? एवरी ईयर होगा, क्योंकि एवरी ईयर मैंने डिनोमिनेटर में तो ऑब्वियसली इफेक्टिवली सात ही परसेंट लिया है, जबकि एवरी ईयर बैंक मुझे दस देगा, तो एवरी ईयर बैंक मुझे थ्री परसेंट एक्स्ट्रा देगा। This is called as with growth. Yes, तो ऐसे केस में आपका फॉर्मूला बनेगा present value is equal to A upon R minus G. आपका फॉर्मूला क्या बनेगा? Present value is equal to A upon R minus G. Yes my dear friends, तो इस तरीके से आपके फॉर्मूले बन रहे हैं, इस तरीके से आपके लॉजिक्स बन रहे हैं। तो आपने आज मेरे साथ ये चार फॉर्मूले और एक फॉर्मेट देखा। ये फॉर्मूला था सिंगल कैश फ्लो वाला, सिंगल कैश फ्लो वाला, ये था आपका फाइनाइट एन्युटी वाला, ये था आपका मल्टीपल कैश फ्लो का फॉर्मेट, ये था आपका विदाउट ग्रोथ वाला फॉर्मेट, फॉर्मूला, कांस्टेंट मतलब अमाउंट इन्फाइनाइट ईयर्स के लिए, नेवर एंडिंग, जिसको हम लोग परपेचुइटी बोलते हैं, मैथ्स की भाषा में उसको परपेचुइटी बोलते हैं। तो उसका फॉर्मूला आ गया ए बाय आर। और विद ग्रोथ चाहिए अगर इन्फाइनाइट एन्युटी तो फिर ले लो A upon R minus G. Yes, तो इस तरीके से ओवरऑल मेरा पूरा का पूरा चार्ट रेडी है, मेरा का पूरा पूरा का लॉजिक रेडी है, और आप सबको समझ ही गया रहेगा कि किस तरीके से हम लोग पढ़ने वाले हैं एवरीवन। तो आज के लिए हम लोग कुछ क्वेश्चन भी सॉल्व करने वाले हैं आपके इस फॉर्मूले के एप्लीकेशन समझने के लिए। आपके इस फॉर्मूले के एप्लीकेशन समझने के लिए अपन कुछ क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे और उसके बाद अपन लोग रैप अप करने वाले हैं, ठीक है। तो सब लोग क्वेश्चन आंसर की तरफ आ जाइए मेरे साथ साथ, रुकिएगा मत, बस अब इसके आगे बस बढ़ना है, इसके आगे रुकना नहीं है, इसके आगे सिर्फ बढ़ते रहना है, ठीक है। तो सब लोग मेरे साथ जुड़ जाइए, रुकना मना है, ठीक है। तो चलिए आपके प्रॉब्लम्स हम लोग डील करने वाले हैं, आपके लाइफ के प्रॉब्लम भी हम लोग डील करने वाले हैं। तो बढ़े मेरे साथ आगे। क्वेश्चन नंबर 2 आपके स्क्रीन पर ये रहा और I am sure कि आपको रीडेबल है क्वेश्चन नंबर 2, ठीक है, आपको रीडेबल है क्वेश्चन नंबर 2। ये देखिए आपका स्क्रीन पर question number 2, find out the present value of a 4 year annuity of rupees 20,000 discounted at 10%. Find out the present value of a 4 year annuity of rupees 20,000 discounted at 10%. अब इस क्वेश्चन में नंबर ऑफ इयर्स 4 है, yes sir. Rate of interest 10% है, यस सर। तो आर और एन तो रेडी है, yes. 20,000 sir future value है क्या सर? फ्यूचर में एवरी ईयर है वो, उसको फ्यूचर वैल्यू नहीं बुलाते, उसे बुलाते हैं एन्युटी। क्या बुलाते हैं उसे? एन्युटी बुलाते हैं। तो फिर आपको निकालना है प्रेजेंट वैल्यू कितना है, आपको निकालना है प्रेजेंट वैल्यू कितना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 आपके नोट्स में से, आपके मेन टेक्स्ट बुक में से क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व हो रहा है। क्वेश्चन नंबर 2 पेज नंबर, अब ये सभी क्वेश्चंस एक ही पेज पर दिए हैं, कौन से पेज नंबर पर दिए वो देख लेना और वो ही पेज नंबर का रेफरेंस देना है ताकि आपका नोटबुक और आपका, अ, मेन टेक्स्ट बुक कनेक्टेड रहेगा। ये है ट्वेल्थ नंबर का question, page number, page number 12, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ पेज नंबर 12, ठीक है, पेज नंबर 12 लिख दिया, क्वेश्चन नंबर 2। तो इसके लिए हम कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, इसके लिए हम कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे? यस, बोलिए जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में। Bistha Rupendra Prasad is asking, will it be applicable for new syllabus, sir? It is definitely for new syllabus. I am teaching right now live from Pune. This is new syllabus batch which is applicable very well for November and May 24. May and November 24, this batch is applicable. Okay, so don't worry at all. Yes, PVAF formula. So formula will be present value is equal to A into PVAF R comma N. Yes, ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। यहां पर हम लिखेंगे where A is equal to annuity मतलब 20,000 per annum, R is equal to 10%, N is equal to 4 years. यही बोला है ना, एक बार क्रॉस चेक कर लो, एक बार बेटर रहेगा क्रॉस चेक कर लो, यही बोला है क्या? यस, 10% 4 years 20,000, 10% 4 years 20,000, absolutely correct. So लीजिए कैलकुलेटर, 1 डिवाइडेड बाय 1.1, 1.1 क्यों सर? 10% है बेटा इसलिए, is equal to is equal to is equal to is equal to 4 बार फिर GT, and your answer comes to present value is equal to A is annuity, annuity is 20,000, into factor comes to 3.1699, 3.1699, and then if you multiply 3.1699 into 20,000, your answer comes to 63,398. 63,398. Is this correct, my dear friends? 63,398 is my answer correct? Everybody please answer, please answer. Is my answer correct? Yes, very good, very good. तो फिर आपका जो लॉजिक है इसका वो ये है कि if you today invest 63,398, then every year end you will get twenty twenty thousand for next 4 years. Every year end you will get twenty twenty thousand for next 4 years. For that you need to invest 63,398. बिल्कुल सही है सर, समझ गया सर। फाइनाइट एन्युटी के केस में हमने ये फॉर्मूला यूज किया बिकॉज वो 4 साल का था, तो इसीलिए सिंगल कैश फ्लो नहीं था सर, 20,000 पर एनम था, इसलिए हमने सिंगल कैश फ्लो का फॉर्मूला यूज नहीं किया। वेरी गुड। अब चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। अब क्योंकि काफी लोगों को नोट्स नहीं मिले हैं और ये सॉफ्ट कॉपी भी शेयर नहीं है, तो हम लोग आज के लिए सिर्फ 2 ही क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं और आज का सेशन जो है वो हम लोग जल्दी रैप अप करने वाले हैं। बट अब कल से आपके पास सॉफ्ट कॉपी भी रहेगा और कुछ ही दिन में आपके पास हार्ड कॉपी भी आ जाएगा। So we will start properly, ठीक है। तो आज के लिए सिर्फ एक क्वेश्चन सॉल्व करके हम स्टॉप होने वाले हैं। आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करना है मेरे साथ और फिर हम स्टॉप हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व करते हैं। क्या बोलता है क्वेश्चन नंबर 1, बताइए। You want to endow a price that would pay rupees 1 lakh per annum. आपको एक प्राइस देना है भाई जो 1 लाख रुपी पर एनम है। ओके, 1 लाख रुपी पर एनम मतलब सर वो एन्युटी बन गया। यस, और कितने साल देना है बोला ही नहीं है। इनफाइनाइट ईयर्स ले लो, इनफाइनाइट ईयर्स ले लो। Yes, you want to make a one time payment because you are not sure where you would be during the subsequent years. आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना है आज बिकॉज आपको पता नहीं आप फ्यूचर में कहां रहोगे। If the time value of money is 10%, if the time value of money is 10% means R is 10%, how much you need to invest today? बस इतना ही पढ़ो, पढ़ो, आगे मत पढ़ो। How much you need to invest today? तो आपको एवरी ईयर वन वन लाख रुपीस पे करना है और आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है 10% और आपको इन्फाइनाइट ईयर्स के लिए पे करना है। कौन सा फॉर्मूला यूज होगा इधर? Which formula we are going to use here? फटाफट फटाफट कमेंट सेक्शन में बताइए मुझे, जल्दी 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 रिएक्शंस मत दीजिए, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि क्या है फॉर्मूला। आपका जो फॉर्मूला यहां पर यूज होगा क्वेश्चन नंबर 1 में। यस, क्वेश्चन नंबर 1, पेज नंबर 12, और यहां पर जो फॉर्मूला यूज होगा फर्स्ट पार्ट के लिए वो रहेगा present value is equal to A divided by R. Infinite annuity वाला, यस, क्योंकि 1 लाख पर एनम बोला, कितने साल बोला ही नहीं है, तो हम बोलेंगे ए डिवाइडेड बाय आर। बिल्कुल सही बोल रहे हो आप, कांस्टेंट एन्युटी वाला यूज होगा, where A is equal to rupees 1 lakh per annum, R is equal to 10%, so definitely my answer will be 1 lakh divided by 10%, that comes to 10 lakh rupees. That comes to 10 lakh rupees, everyone. Present value is equal to 1 lakh divided by 10%, that is 10 lakh rupees. This is my answer for first part. For first part. First part का आंसर आ गया। फाइनाइट एन्युटी क्यों नहीं यूज किया sir? Because number of years नहीं दिए थे। सिंगल कैश फ्लो क्यों नहीं यूज किया? बिकॉज 1 लाख पर एनम बोला था। यस, तो हमने इनफाइनाइट एन्युटी लिया, कांस्टेंट था, कोई ग्रोथ रेट दिया नहीं था, इसलिए हमने फर्स्ट पार्ट में कोई ग्रोथ रेट नहीं लिया है। सेकेंड पार्ट पढ़िए, अभी इसी क्वेश्चन का सेकेंड पार्ट पढ़िए। If you want the price to increase by 4% each year, तो आपका 4% ईच ईयर क्या बन गया? ग्रोथ जी आ गया। How much you need to invest today, तो फिर आज कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा, प्रेजेंट वैल्यू कितनी है बता दीजिए। अगर ग्रोथ रेट है 4% तो प्रेजेंट वैल्यू कितना है बता दीजिए। यस, इस केस में आपको सेकेंड वाला विद ग्रोथ वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। विद ग्रोथ वाला फॉर्मूला क्या था sir? Present value is equal to A divided by R minus G था सर वो। यस, बिल्कुल सही है, वही फॉर्मूला यूज करना है आपको इधर। यहां पर हम बोलेंगे सेकेंड पार्ट विद ग्रोथ के लिए हम बोलेंगे present value is equal to A upon R minus G, और यहां पर एन्युटी रहेगा 1 लाख, रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा 10%, मगर ग्रोथ रेट रहेगा 4%, ग्रोथ रेट रहेगा 4%, और आपका फाइनल आंसर आएगा 1 lakh divided by 6%, sixteen lakh sixty six thousand six six seven, sixteen lakh sixty six thousand six six seven is your present value, sixteen lakh sixty six thousand six six seven. तो देखिए बहुत सिंपल प्रूफ है कि आपको फ्यूचर में ग्रोथ चाहिए था, ज्यादा अमाउंट चाहिए था, तो आज तुमने 10 लाख नहीं इन्वेस्ट किया, 16 लाख इन्वेस्ट किया।
तो ऑब्वियसली ज्यादा इन्वेस्ट करोगे तो फ्यूचर में विड्रॉल भी ज्यादा कर पाओगे। यस, इसलिए इसकी वैल्यू ज्यादा आई है। A by R minus G is absolutely correct. और आपको इतना मैथमेटिक्स तो आता है कि डिनोमिनेटर भी जितना छोटा करूंगा आंसर उतना बढ़ेगा। डिनोमिनेटर में छोटा कर रहा हूं, ग्रोथ रेट जितना, तो आंसर बराबर बड़ा बन गया और मुझे विद ग्रोथ मिलेगा। यस, तो विद ग्रोथ का मेरा आंसर आ गया sixteen lakh sixty six thousand six six seven. इसका मतलब इतना इन्वेस्ट करोगे तो every year 1 lakh with growth of 4% दे पाओगे। और यहां पर अगर आप 10 लाख इन्वेस्टमेंट कर दोगे तो एवरी ईयर 1 1 लाख दे पाओगे विदाउट एनी ग्रोथ। तो ये था आपका question number 1 from page number 12। I hope you all, all of you enjoyed today's session. आज का सेशन मजेदार सेशन था। आपको मैं इस पूरा का पूरा लेक्चर है, इसका जो सॉफ्ट कॉपी ऑफ नोट्स है, बहुत बेहतरीन नोट्स है दोस्तों, बहुत मेहनत से बनाए हुए नोट्स है, सभी वैरायटी कवर होता है। You are not suppose to refer RTP, MTP, past examination question, anything, because I have completely taken care here as well as FM questionnaire notes. तो आपको यहाँ पर ईओबी का टेक्स्ट बुक मिलने वाला है, आपको क्वेश्चनियर बुक मिलने वाला है, आपको चार्ट बुक रिवीजन के लिए भी मिलने वाला है। तो हम जो जो पढ़ रहे हैं आप उसको डेली बेसिस पर रिवाइज भी कर सकते हो और साथ ही साथ आप आपके प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चनियर बुक सॉल्व कर सकते हो, जिसके पूरे वीडियोस जो है अपनी बैच जैसे जैसे आगे जाएगी मैं यूट्यूब पर अपलोड करते जाऊंगा और आप वहां से वेरीफाई करते जाओगे कि आपका बराबर आ रहा है क्या। तो आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है दोस्तों, आपका ये जर्नी मोस्ट मेमोरेबल बहुत अच्छा रहेगा और आप अगले ही एग्जाम में बस क्लियर कर कर सीए फाइनलिस्ट कहलाओगे। इस एक्सपेक्टेशन के साथ ये बैच लिए, इस एक्सपेक्टेशन के साथ ये बैच हमने जल्दी स्टार्ट किए, हमने रिजल्ट का भी वेट नहीं किया, हम उससे पहले स्टार्ट कर रहे हैं because of the same reason guys, because I want ample of time with you so that you have enough time for your preparation, for your own solutions and everything. आपके क्वेश्चनियर बुक, आपका text book will include RTP, MTP, past examination, institute का स्टडी मैट जिसको हम मॉड्यूल बुलाते हैं। आपको और अलग से क्या रेफर करना है, कुछ भी तो बचा नहीं है, आपको रेफर करने की जरूरत ही नहीं है। इधर के क्वेश्चंस जो है वेल नोन क्वेश्चंस, आप, आप यहाँ पे जो, जो क्वेश्चंस देख रहे हो ना, ये सब मटेरियल से निकाले हुए क्वेश्चन है, या तो वेल नोन फाइनेंशियल मैनेजमेंट के कोई टेक्स्ट बुक्स है जिनमें से ये क्वेश्चंस यहाँ पर रखे गए। तो आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं, बहुत अच्छा प्रिपरेशन होगा, बहुत मजा आएगा और हम बहुत अमेजिंग तरीके से ये करेंगे। And let me tell you one more thing, we will be having marathon batches, we will be having more revisions also for your extra practice. Sir MCQ भी करवा दोगे कि सर क्लास में? बिल्कुल, यूट्यूब पर fm क्वेश्चन डिस्कशन के साथ एमसीक्यू के डिस्कशन भी आई विल अपलोड। तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप बस बैच में कंसेप्चुअली अगर प्रिपेयर हो जाओगे ना तो आपको फॉर्मूले रटने की जरूरत नहीं रहेगी, आपकी क्लैरिटी अनदर लेवल पर जाएगी। This is my promise to you. And ये बैच का जो गूगल ड्राइव बनता है, उस गूगल ड्राइव में एक ट्रैकर नाम की चीज होती है।
बैच का ट्रैकर नाम का एक चीज होता है, उस बैच के ट्रैकर में डेली बेसिस पर मैं अपडेट करता हूं कि आज के इस लेक्चर में क्या-क्या हुआ। तो अगर आपको कोई भी पार्ट रिवाइज करना होगा तो आप फटाफट ट्रैकर ओपन कीजिए, आपको समझ जाएगा कि वो किस लेक्चर में मैंने कवर किया है और वहां से आप फटाफट रिवाइज कर सकते हो। Nothing to worry. Thank you very much guys. So see you tomorrow 11:15 approximately. Okay, 11:15 approximately. See you every day 11:15. Thank you very much guys. And कल परसों दो लेक्चर्स और जो है दो तीन लेक्चर आपके यूट्यूब पे रहेंगे, चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। Bye bye, take care.